करती है। Will try to understand everything about sun. देखिए, सूर्य को ओवरऑल तरीके से समझना इसलिए भी इंपॉर्टेंट है क्योंकि ये आपके नेचुरल सोल के पर्पस को रिप्रेजेंट करता है। अब नसीब वाला कौन होता है? आप देखिए, आप किसको नसीब वाला बोलते हो? जो अपने मर्जी से जीवन के अंदर काम कर पाए ना, वो सबसे ज़्यादा नसीब वाला होता है। जैसे कि आपने वो डायलॉग भी सुना होगा कि अपने मर्जी से जीने की जो कीमत होती है वो बहुत ज़्यादा होती है। सूर्य उसी चीज़ को रिप्रेजेंट करता है। जो भी इंसान के पास लाइफ के अंदर चॉइसेस हैं, जो भी इंसान चूज़ कर सकता है, अगर आप कोई भी चीज़ चूज़ कर सकते हो तो आप बहुत बड़े पावर में हो, नहीं तो आप शनिदेव की तरफ ज़्यादा हो, नहीं तो आप एक शनि के तत्व को लेकर जा रहे हो। घर के अंदर आपके पास चार सब्जियाँ पड़ी हुई है, आप अपने मदर को जाकर बोल सकते हो मुझे ये सब्जी खानी है, ये वाली सब्जी खानी है या फिर ये वाली सब्जी खानी है। आपके पास मल्टीपल ऑप्शंस हैं। आपका सूर्य कुंडली में अच्छे तरीके से प्लेस्ड होगा, मल्टीपल ऑप्शंस होंगे। बाकी आपने बहुत सारे लोगों को देखा होगा घर के अंदर सब्जी भी एक ही आती है, आटा भी एक ही आता है और बस वो सिर्फ एक रोटी से गुजारा करते हैं, उनके पास ऑप्शन नहीं होता। सूर्य आपके ऑप्शन को रिप्रेजेंट करता है। आप समझिए, गवर्नमेंट जॉब क्यों सबको अच्छी लगती है? क्योंकि उधर जाकर ऑप्शन होता है कि यार यूपीएससी भी करोगे, आईएएस भी कर सकते हो, कोई भी एक पोजीशन मिल रही है, सब जगह पर इज्जत आपको सेम देखने मिल रही है। But you will always find this one thing कि सूर्य जो होते हैं वो आपके ऑप्शंस को रिप्रेजेंट करते हैं, क्योंकि जो इंसान पोजीशन पे होता है ना, उसके पास काफ़ी सारे ऑप्शंस आपको देखने मिलेंगे। अब एक बेसिक सांब पुराण की एक स्टोरी है जिससे सूर्य देवता को सही मायनों में समझने की कोशिश करते हैं। देखिए, लोग सूर्य को ईगो के साथ जोड़ते हैं, सोल है, अथॉरिटी है, आपका फायर है, रिस्पॉन्सिबिलिटी है, गवर्नमेंट है, हेल्थ है, राइटियसनेस है, और आपके बर्थ और डेथ का भी कारक है। बट आप समझिए कि सूर्य असली में क्या है, किस तरीके से आप सूर्य को समझेंगे, ये हम सांब पुराण से समझने की कोशिश करते हैं। अब जो सांब थे वो कौन थे? वो कृष्ण भगवान के पुत्र थे, भगवान एंड जामवती, जिनका नाम था सांब। अब ये जो सांब थे ये बिल्कुल भी बहुत ही रेस्टलेस बच्चे थे, ये अपने मनमानी करते थे और किसी की रिस्पेक्ट नहीं करते थे। अब ये किसी की रिस्पेक्ट नहीं करते थे, इसलिए कृष्ण भगवान को इनके ऊपर बहुत गुस्सा आता है कि रिस्पेक्ट क्यों नहीं कर रहे। उनको एक दफ़ा, दो दफ़ा, तीन दफ़ा, काफ़ी दफ़ा वो छोड़ देते हैं कृष्ण भगवान सांब को, बट फिर सांब मानता ही नहीं है इस बात को और वो लोगों को डिसरिस्पेक्ट किए जाता है। तो कृष्ण भगवान एक दिन बहुत गुस्से में आकर उनके ही खुद के जो बेटे हैं, जामवती के साथ उनके जो पुत्र हैं, जो जिनको सांब कहा जाता है, उनको वो श्राप दे देते हैं कि तुमको कुष्ठ रोग हो जाएगा, लेप्रेसी का रोग हो जाएगा। अब जिनको लेप्रेसी का रोग नहीं पता, शरीर धीरे धीरे सड़ने लगता है उसके अंदर और गलने लग जाता है। ये सबसे खराब दोष है। आपने रोड पे कुछ लोगों को देखा होगा जिनके हाथ नहीं होते, पाँव नहीं होते, बट उन्होंने कुछ तो ऐसे बांध के रखा होता है, you know, एक हाथों के ऊपर एक कुछ तो व्हाइट कलर का कपड़ा बांध के रखा होता है, वो लेप्रेसी का रोग होता है। वो one of the one of the worst problems ever can happen to one ये है। और उसके अंदर हड्डियां जो होती है वो धीरे धीरे करके गलने लग जाती है, मतलब अपने आप चूरा होने लग जाता है हड्डियों का। सो ये वो प्रॉब्लम है। तो लेप्रेसी का उनको एक ये दिया, श्राप दे दिया जाता है। अब जैसे तभी तो उनको समझ में नहीं आता, यंग होते हैं, बट जैसे जैसे उम्र बढ़ती जाती है वो देखते हैं कि उनकी जो तबीयत है वो खराब होती जाती है धीरे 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 धीरे, और फिर उनको कुष्ठ रोग हो जाता है एंड में। फिर कुष्ठ रोग होने के बाद वो जाते हैं और जाकर जंगल में विहार करने लग जाते हैं कि अब यहाँ पर और कुछ हो नहीं सकता, कुछ नहीं हो तो जीवन के अंदर ही, जीवन का जो मरण हो वो जंगल के अंदर जाकर हो, पेड़ों के पास हो। उनको पेड़ों से बहुत ज़्यादा प्यार था सांब को। तो वो एक पेड़ के पास बैठे थे और सिर्फ देख रहे थे पेड़ को कि अब क्या सोल्यूशन है। तभी उनको एक ऋषि मुनि मिलते हैं, ऋषि कटक बोलते थे, संत संत कटक आपने बहुत सारी जगहों पर सुना भी होगा, इन्होंने शस्त्रों के अंदर भी बहुत बड़ा काम किया है। तो ऋषि कटक जो थे वो इनसे मिलते हैं और इनको कहते हैं कि अगर आपको इस प्रॉब्लम से बाहर निकलना है तो आपको सूर्य देव की आराधना करनी चाहिए। ऋषि कहते हैं उनको कि अगर आप सूर्य देव की आराधना इतने इतने समय तक करोगे तो आप देखेंगे कि आप ये प्रॉब्लम से बाहर आ सकते हो। चंद्रभागा रिवर के पास जाकर वो अपनी साधना कंटिन्यू करते हैं और बारह साल तक वो सूर्य देवता की साधना करते हैं। बारह साल तक, बारह साल के बाद सूर्य देवता प्रकट होते हैं और फिर उनको वरदान देते हैं कि आपका ये रोग चले जाएगा और फिर उनका कुष्ठ रोग है वो जड़ से खत्म हो जाता है। कुष्ठ रोग जो है वो जड़ से खत्म हो जाता है। और फिर इसी के खुशी के अंदर कोणार्क के अंदर जो आप एकमात्र सन टेम्पल देखते हैं, फिर वो सांब ने बनाया हुआ है, जो कृष्ण भगवान के पुत्र बनते हैं, जिसको सूर्य देवता ने बाहर निकाला है ये सभी चीजों से। आप देखेंगे सूर्य देवता का जो अस्तित्व है वो आपको हर एक पुराण के अंदर बहुत स्पेसिफिकली देखने मिलेगा। अगर आप हनुमान जी की गाथाएँ पढ़ेंगे तो बहुत बड़ा रोल बताया गया है हनुमान जी के जीवन में सूर्य देवता का। उनके गुरु थे वो, वो उनके गुरु थे। इसीलिए कुंडली के अंदर आप मुझे एक कॉम्बिनेशन पूछो कि कौन सा कॉम्बिनेशन अच्छे तरीके से काम करेगा, मैं हमेशा आपको कहूँगा सन एंड जुपिटर का कॉम्बिनेशन जो होता है कुंडली में, it is one of the best combination. चाहे फिर आप वो सूर्य बुध के कॉम्बिनेशन से कंपेयर कर लो, चाहे फिर आप राहु वीनस से कंपेयर कर लो, किसी से भी कंपेयर कर लो, सूर्य और जुपिटर जब भी कुंडली के अंदर साथ में आकर बैठेंगे, this is something which is extraordinary, extraordinary तरीके से ये काम करेगा। ठीक है, सो आप समझिए कि हर एक के जीवन के अंदर आप प्रभु श्री राम को क्यों सूर्य के साथ संबोधित किया जाता है, मर्यादा पुरुषोत्तम, जो एक स्ट्रेट लाइन में, तो Surya is a planet which is very loyal in itself, और आप कितने जीवन के अंदर राइटियस हो सकते हो उसके भी कारक कुंडली के अंदर सूर्य बनते हैं। अब इसको एक श्लोक के थ्रू भी डिकोड करने की कोशिश करते हैं। श्लोक कहता है, जपा कुसुम शंकसम कश्यपेय महाद्वितम तोरिम सारा पापाग्नम प्राणतोषमी दिवाकरम। अभी आप देखिए यहाँ पर तोरिम लिखा हुआ है, मतलब कि डार्कनेस, सारी की सारी आपकी डार्कनेस लेने की क्षमता रखता है और जितनी आपको लाइट प्रोवाइड करने की कोशिश कर सकता है, जितना आपकी कुंडली में सूर्य अच्छा होगा उतना ही आपको लाइट प्रदान करेगा। अब इसके अंदर मेरे दो मत है इस पर्टिकुलर श्लोक के अंदर कि ये आपके कर्मों पर भी आधारित होगा। कुछ लोग आकर पूछते हैं ना सवाल के सारा कुछ हमारे पिछले जन्मों के अंदर ही अगर, अ, हमने सब कुछ कर लिया है और हमें उसी के हिसाब से हमें आगे का जन्म अगर भुगतना है तो फिर हम कर्म ही क्यों करें, बहुत लोगों का ऐसा कहना होता है। तो उसका यहाँ पर एक, एक वो जो तर्क है वो यहाँ पर बहुत अच्छे तरीके से भिड़ता है, क्योंकि सूर्य जो होते हैं वो आपके पंचम भाव के मालिक बनते हैं। पंचम भाव जो होता है वो आपके पूर्व पुण्य का होता है। तो अगर आपके पूर्व पुण्य सही तरीके से होंगे तभी ही जाकर आपको सूर्य की प्लेसमेंट अच्छी मिल पाएगी, नहीं तो आपको सूर्य की प्लेसमेंट अच्छी नहीं मिल पाएगी। Very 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 important to understand. Surya क्योंकि आपके ऋण को भी रिप्रेजेंट करता है। जैसा कि आपने देखा होगा कि मैंने आप ये पहले भी मैंने ये थ्योरी डिस्कस की है कि किसी इंसान के पास बहुत सारे लोग आ रहे हैं, कोई बहुत ज़्यादा फेमस हो रहा है, जैसे कि शाहरुख खान हो गए, सलमान खान हो गए, टेलर स्विफ्ट हो गई, जो भी लोग अब फेमस हो रहे हैं बहुत ज़्यादा, उनका जो कार्मिक डेट है वो बहुत ज़्यादा बड़ा है। उनका कार्मिक डेट है वो बहुत ज़्यादा बड़ा है, चाहे फिर वो कार्मिक डेट अच्छा हो या कार्मिक डेट बुरा हो, कार्मिक डेट तो है, तभी जाकर इतने लोगों से वो जुड़ पा रही हैं, क्योंकि इतने लोग को देना बचा हुआ है अभी तक।
आप समझ रहे हो, उनके हाथों से बहुत कुछ अच्छा होना बचा हुआ है या फिर बहुत कुछ खराब होना बचा हुआ है। सो दैट इज़ वेयर आप देखेंगे कि सूर्य जो होते हैं ना, वो आपके डेट को भी रिप्रेजेंट करते हैं at the end of the day. But आपकी जो कैपेसिटी होगी लोगों को हील करने की, आप कितने राइटियस हो, आप कितने ईमानदारी से चीजों को निभाते हो, आप कितने डिसिप्लिन्ड हो। सूर्य एकमात्र प्लैनेट है जो कि आप देखेंगे कि जिसका आपको स्केड्यूल पता होगा कि ये पंचांग के दिन, ये दिन, ये पोजीशन के अंदर सूर्य होंगे। आप समझिए यहाँ पर रेगुलरली वो सवेरे उनका उठने का टाइम एकदम फिक्स है, उनका सोने का टाइम एकदम फिक्स है। चंद्रमा देखो अपने आप में स्थिर प्लैनेट नहीं है, छोटे होते हैं फिर बड़े होते हैं, कृष्ण पक्ष होता है, शुक्ल पक्ष होता है, बट सूर्य आप देखेंगे वैसा नहीं होता। सूर्य आपको रेगुलरली वही टाइम पर आते हैं, वही टाइम पर वो आपको प्रकाश देते हैं, वही टाइम पर वो ढल जाते हैं, डिसिप्लिन के कारक सूर्य बनते हैं। तो आपने देखा होगा जिनका भी मूलांक एक होता है, अगर मूलांक एक वाला इंसान टाइम पर सोना जानता है और टाइम पर उठना जानता है, मूलांक और भाग्यांक दोनों, आप देखेंगे उसको जीवन के अंदर बड़ी प्रॉब्लम कभी आएगी ही नहीं, उसको जीवन के अंदर कभी बड़ी प्रॉब्लम आ ही नहीं सकती। क्यों? क्योंकि वो सूर्य की रिस्पेक्ट कर रहा है। सूर्य एक बहुत ही इंपॉर्टेंट ग्रह बनते हैं आपके कुंडली के अंदर। अब इसको एक और कॉन्सेप्ट के थ्रू समझिए कि सूर्य को राइटियसनेस और प्योरिटी के साथ क्यों जोड़ा गया है। सूर्य देवता को राइटियसनेस और प्योरिटी के साथ क्यों जोड़ा गया है? अभी आप बाकी सारे एलिमेंट्स को देखिए, वाटर एलिमेंट को देखिए, आप पानी के अंदर अगर कीचड़ मिला दो, आप पानी के अंदर स्टोन्स डाल दो, आप पानी के अंदर कोई भी चीज मिला दो, पानी एक ऐसा पदार्थ है जो अपने अंदर कोई भी प्रकार की चीज को घोल लेता है। पानी को आप जिसके अंदर डालो उसका शेप ले लेता है। जैसे कि आप देखिए एक ग्लास है, इसके अंदर ये पानी है and this water has taken the shape of this glass, right. तो पानी के अंदर मिलावट भी हो सकती है और पानी का रंग रूप सारा कुछ बदला जा सकता है। पानी का रंग रूप सारा कुछ बदला जा सकता है और आप देखिए इसके अंदर मिलावट हो सकती है। यही अगर आप एयर एलिमेंट की बात करें तो हवा के अंदर कितना ज्यादा प्रदूषण है, आपने देखा होगा हवा के अंदर प्रदूषण है। हवा के अंदर एयर एलिमेंट के अंदर भी चीजें मिलाई जा सकती है। पृथ्वी तत्व के अंदर देखिए लोग कचरा खाकर डाल देते हैं उसके ऊपर, फिर कचरा जमा हो जाता है, जिसकी वजह से पृथ्वी तत्व प्रॉब्लम होती है यहाँ पर। अभी आप एक ही तत्व ऐसा देखेंगे कि फायर एलिमेंट जिसके अंदर कोई भी चीज मिलाई नहीं जा सकती, वो सबसे ज्यादा प्योर होती है। इसीलिए भगवान को जब आप आहुति देते हैं तब वहां पर सूर्य का होना बहुत ज्यादा इंपॉर्टेंट है। हम क्यों कहते हैं कि एक दिया प्रज्वलित कर लीजिए, दिया प्रज्वलित कर ले, कर, कर लीजिए, इसीलिए कहते हैं क्योंकि सूर्य के अंदर ही वो एनर्जी है कि जो बिना मिलावट के आपकी जो प्रार्थना है, जैसी आपकी प्रार्थना आपने प्रभु से की, अग्नि से जैसे ही आपने जो प्रार्थना की वही प्रार्थना उसी तरीके से लेकर जाने के लिए सिर्फ और सिर्फ सूर्य रिस्पॉन्सिबल है, सिर्फ और सिर्फ आपका अग्नि तत्व रिस्पॉन्सिबल है। उसके अंदर जो भी मिलेगा वो कंप्लीटली उस जैसा ही बन जाएगा, वो किसी की तरह नहीं बनेगा, सारे एलिमेंट से हट हटकर है। इसीलिए सूर्य आप देखेंगे कि अपने आप में राजा को रिप्रेजेंट करता है। क्यों? क्योंकि आप देखिए वहां पर मिलावट नहीं है। जब राजा के सामने दस लोग आएंगे, जो फिर उनके वो प्रजा में से कोई भी हो, चाहे फिर उनका खास हो या ना हो, आप देखिए जो गवर्नमेंट के पास एक्सपेक्टेशन आपकी क्या होती है कि आप जाएंगे गवर्नमेंट आपकी सुनेंगी। सूर्य खराब होता है तो फिर वो बोलता है तू मेरे फादर को जानता है, तू मेरे इसको जानता है, उसको जानता है, तभी ये बातें करनी पड़ती है। सूर्य अगर कुंडली के अंदर अच्छा होता है, आप देखिए it is a purest form, और उसके अंदर आप देखिए कि एलिमेंट्स से हटकर, जो कि एलिमेंट के अंदर काउंट नहीं होता, फिर भी वो एलिमेंट जितना ही बड़ा है, एलिमेंट से यानी कि बड़ा, आप बोल सकते हैं कि अग्नि तत्व जो है एक एलिमेंट है, बट उसका और एक फाइनर फॉर्म, उसका और एक फाइनर फॉर्म है धूप। अब आप देखिए कि कुंडली के अंदर जीव कहाँ से आता है। आपका जो जीव होता है, आपकी कुंडली, आपकी आत्मा, आपका सूर्य कैरी करता है और आपका आत्मा कारक कैरी करता है, राइट। अब आप यही चीज अगर देखोगे प्रकृति के अंदर जो फोटोसिंथेसिस होता है, प्लांट्स जिस चीज से उगते हैं, सब चीजें किसके धूप के वजह से, सनलाइट की वजह से पॉसिबल हो पाती है। बट सनलाइट एक तत्व में नहीं है, because it is more refiner than all the तत्व। सभी तत्वों के अंदर मिलावट हो सकती है, सनलाइट के अंदर मिलावट नहीं हो सकती। आप कभी सनलाइट को प्रदूषित कर सकते हो? कोई भी सनलाइट को प्रदूषित नहीं कर सकता, क्योंकि सूर्य जो है उसको कभी कोई प्रदूषित नहीं कर सकता। So it is the कारक for purity and for all the righteousness. आप देखिए एक इंसान जो है ना वो कभी अच्छा और बुरा दोनों नहीं हो सकता। Of course there are there are different shades to a person, but internally उसको पता होता है कि वो अच्छा है या नहीं है। अब आप किसी इंसान को देख रहे हो कि गरीब कोई तो जा रहा है, अगर आपके मन के अंदर वो विचार आ ही रहा है कि मुझे इसकी हेल्प करनी चाहिए, फिर आप हेल्प करो नहीं करो वो अलग बात है, वो आपकी फाइनेंशियल कंडीशन, आपके माइंडसेट पर डिपेंड करता है। But at the same time अगर आपका मन ही नहीं हो रहा तो आपका सूर्य अच्छा नहीं हो सकता। सूर्य आपकी, आपकी बेसिक इंस्टिंक्ट को भी रिप्रेजेंट करता है। एट द सेम टाइम आप कितने राइटियस हो सकते हो। यही चीज आप एलिमेंट्स के थ्रू भी समझ सकते हो कि वाटर एलिमेंट के अंदर मिलावट हो सकती है, पानी के अंदर कुछ भी मिलाया जा सकता है, एयर एलिमेंट, एयर पोल्यूशन भी होता है, अर्थ एलिमेंट, आप प्लास्टिक रखते हो, अर्थ भी यहाँ पर पीड़ित हो जाता है दोषों, फॉसिल फ्यूल्स पर जाकर at the end of the effect करता है। आग के अंदर आप कुछ नहीं मिला सकते, at the same time sunlight के अंदर आप कुछ नहीं मिला सकते। It is the purer form of fire, it is the purer form of fire जो कि फायर का स्वरूप तुरंत ले सकता है, उसको सिर्फ एक मैग्निफिकेशन चाहिए होता है। ये आप सारे एक्सपेरिमेंट साइंस के अंदर करके देखो, आपको सारा कुछ सूर्य के बारे में समझ आएगा। जैसे कि वो मैग्नीफाइंग ग्लास लेते हैं, सूर्य की रे पास होती है, वो किस तरीके से वो आग लगा देती है, right. So it is a purest form of energy, it is above elements. सूर्य का इस धरती पर एलिमेंट से बड़ा काम है। एलिमेंट्स जो होते हैं, जहां पर सू-, जहां पर आ-, आप देखेंगे फायर हो गई कहीं पर तो वो अलग बात हो गई, जहां पर, अ, पानी आ गया, बाढ़ आ गई, धूप which is the finest form of energy. तो आई होप आपको ये बेसिक कॉन्सेप्ट समझ में आ गया होगा। Did you, did you get this basic point? Please let me know, please let me know अगर आपको ये बेसिक पॉइंट समझ में आया या नहीं आया है। Okay, beautiful. अब थोड़ा सा आगे बढ़ते हैं कि आपके लाइफ के अंदर सबसे इंपॉर्टेंट चीज क्या है। आप दो मिनट इसके बारे में सोचिए और फिर मुझे आप आंसर दीजिए ताकि हम एक इंटर, इंटरैक्टिव सेशन बना पाए। आपके जीवन के अंदर सबसे इंपॉर्टेंट चीज क्या है जिसके बिना आप बिल्कुल भी सर्वाइव नहीं कर सकते? बताइए क्या है वो चीज। और ये मैं पर्सन की बात नहीं कर रहा हूं, फैमिली की बात नहीं कर रहा हूं। Yes, breathing is one of the, one of the most important thing. Yes, body, exactly exactly आपने जो भी चीजें बोली, आत्मा, बॉडी, ऑक्सीजन, फूड, वाटर, ये सारी चीजें कहां से, कहां पर आकर रिलेट होती है? आपकी हेल्थ से रिलेट होती है। तो जो कहा जाता है कि पहला सुख निरोगी काया, दूसरा सुख घर में माया।
पहला सुख निरोगी काया जो बोलते हैं, दूसरा सुख घर में माया, ये परफेक्टली जाता है। इसके साथ आप समझिए कि अगर आपकी हेल्थ ठीक नहीं होगी, अगर आपकी हेल्थ के अंदर कोई भी दिक्कत आ जाएगी, आपके कुंडली के अंदर सूर्य खराब बैठा हुआ है, आप कोई भी बड़ी प्रॉब्लम से किस तरीके से रिकवर कर जाएँगे वो आपके सूर्य को रिप्रेजेंट करता है। आप देखिए जिनका एक्सॉल्टेड सूर्य होता है या सूर्य जुपिटर के साथ बैठा होता है, सूर्य मर्क्यूरी के साथ अच्छे डिग्निटी के अंदर बैठा हुआ है, उनको अगर चोट भी आ जाए ना हाथ के अंदर तो उनकी स्किन बहुत जल्दी रिकवर कर जाती है। उनकी जो स्किन होती है वो बहुत जल्दी रिकवर कर जाती है, क्योंकि सूर्य आपकी रिकवरी का कारक है कि आपको जब कोई दिक्कत हो जाएगी उसके बाद आप रिकवर किस तरीके से हो पाएँगे। तो सूर्य आपके हेल्थ का भी कारक है। यही चीज हमने पहले स्टोरी से समझी, जो हम सांब पुराण की जो स्टोरी जो मैं आपसे बात कर रहा था कि जो कृष्ण भगवान के पुत्र थे सांब, उन्होंने जाकर किसकी आराधना की? उन्होंने जाकर सूर्य की आराधना की। सूर्य आपका ultimate wisdom, ultimate righteousness, at the same time आप देखेंगे आपकी हेल्थ को रिप्रेजेंट करता है। कुंडली के अंदर अगर सूर्य खराब होगा तो आप कभी रिकवर नहीं कर पाएँगे। रिकवरी में बहुत ज्यादा प्रॉब्लम आपको देखने मिलेगा, because these people can not recover. अपने आप में बड़ा ही इंपॉर्टेंट प्लैनेट है, क्योंकि जो एलिमेंट्स की मैंने आपको थियरी बताई, ये एलिमेंट्स से ऊपर है। धूप जो है वो फोटोसिंथेसिस का, वो प्लांटेशन का सबका सबसे बड़ा पार्ट है, but at the same time आप देखेंगे वो एलिमेंट्स से ऊपर है, वो एलिमेंट्स से ऊपर है। वाटरलेस फार्मिंग भी अभी आ रही है धीरे धीरे करके केमिकल्स के थ्रू वगैरह काफ़ी कुछ, बट आप देखिए कि at the end of the day सूर्य का आपको ये देखने नहीं मिलेगा, वो लोग सिर्फ लाइट थेरेपी कर रहे हैं, लाइट का कारक ही सूर्य है, राइट। तो लाइट तो आपको चाहिए ही होती है। तो I hope आपको ये बेसिक समझ में आ गया होगा। Did you understand this point? अब बात करते हैं कि जिन लोगों को हेल्थ की प्रॉब्लम्स हो रही हैं, जिनके घर के अंदर बहुत ज़्यादा कलेश हो रहे हैं, जिनके घर के अंदर सुख शांति नहीं आ पा रही, राइटियसनेस नहीं आ पा रही, घर के अंदर कोई तो सिगरेट पी रहा है, कोई दारू पी रहा है, और जो लिमिट में नहीं है, बेसिकली लिमिट में इन लोगों को चीज़ें सही लग सकती है वो बात अलग है, बट किसी के घर में ऐसा कोई वातावरण है जो सही तरीके से you know हो नहीं पा रहा है, कोई भी सेटलमेंट नहीं हो पा रही घर के अंदर, अनरेस्ट है घर के अंदर, तो आप देखिए आपके कुंडली के अंदर आपको सूर्य खराब देखने मिलेगा। सिर्फ आपको बेसिक काम करना है कि रोज सवेरे उठकर, रोज सवेरे उठकर सूर्य नारायण मंत्र का आपको जाप करना है, घर के अंदर सूर्य नारायण मंत्र प्ले करना है। आठ बजे के बाद कोई भी ना सोया रहे घर के अंदर, सिर्फ जल्दी उठना है। एट द सेम टाइम शाम का जो समय होता है, जब सूर्य ढल ढल रहे होते हैं, जब सूर्य लीब्रा के अंदर होते हैं, जब सूर्य स्कॉर्पियो के अंदर होते हैं, उस समय घर पर कोई भी सो नहीं रहा हो, और सिर्फ इतनी छोटी सी आप रेमेडी करके देखिए, सूर्य नारायण मंत्र और ये सही टाइम पर सोना, सही टाइम पर उठना, घर के अंदर चीजें अपने आप ठीक होनी शुरू हो जाएगी। मैं बार बार कहता हूं, जिनको भी ओसीडी का प्रॉब्लम है, स्किज़ोफ्रेनिया का प्रॉब्लम है, एंग्जाइटी का प्रॉब्लम है, डिप्रेशन का प्रॉब्लम है, जितने भी लोगों को ऐसे मल्टीपल टाइप के प्रॉब्लम्स है, जाकर रेगुलरली सवेरे उठकर धूप में रनिंग करने के लिए जाइए, जितना हो सके धूप लेने की कोशिश करिए, आप देखेंगे जीवन के अंदर बहुत कुछ सुधरने लग जाएगा, बहुत कुछ सुधरने लग जाएगा आपके जीवन के अंदर। प्लीज बिलीव मी, मैं ये बहुत सारे लोगों पर टेस्ट करके देख चुका हूं, बहुत सारे लोगों पर मैं काफ़ी सारे लोगों को ये रेमेडीज बताता हूँ। लोग कंसल्टेशन के अंदर जब लोग होते हैं ना तो वो नाराज़ हो जाते हैं कई बार कि यार इसने इतनी सिंपल रेमेडी कैसे दी है, बट फिर मैं उनको बता नहीं पाता, उनको एक छोटा सा मंत्र देता हूँ और उसके हिसाब से उनको बेसिक बताता हूँ कि आप ये कर लो आपका ठीक हो जाएगा, पर उनको तभी तो खराब लगता है, but since they have paid this money तो वो करते हैं रेमेडीज। कुछ लोग होते हैं जो लोग रेमेडीज करते हैं वो परमानेंट क्लाइंट बन के आते हैं कि इतनी सिंपल सी चीज़ लाइफ के अंदर उतारने के बाद इतना बड़ा फर्क कैसे आ सकता है कि हम सिर्फ सवेरे उठे और हम रनिंग करने गए धूप के अंदर जिसके अंदर हमें पसीना हो रहा है, और हमने थोड़ी सी धूप ग्रहण की, टाइम पे उठे, टाइम पे सोए और सूर्य जो मंत्र दिया था बीज उसका खाली जाप कर लिया।
छोटी सी चीज करने से आप करके देखिए। डिप्रेशन बहुत ज्यादा हो रहा है, समझ में नहीं आ रहा है, लाइफ के अंदर कंफ्यूजन बहुत ज्यादा है, इतना सा ही काम करना है। सूर्य का जो इन्फ्लुएंस है, मैं बार बार कह रहा हूं, सूर्य जुपिटर की युति क्यों अच्छी होती है? क्योंकि जुपिटर जो आपका जीव का कारक है, उसके ऊपर सूर्य की दृष्टि आ जाना, सूर्य साथ में बैठ जाना ब्यूटीफुल योग बनाता है। क्यों? क्योंकि आपकी आत्मा पर आपका जो आपका जो जीव है उसका आत्मा का आपके जीव पर डायरेक्ट प्रभाव है। मतलब आप अपनी आत्मा को सुन सकेंगे। परमात्मा किसको बोलते हैं? आपके ही आत्मा का जो स्वरूप होता है, जब वो परम हो जाता है, अपने से जब आप आगे निकल जाते हैं, उसे हम परमात्मा कहते हैं। और इसकी पहली श्रेणी के अंदर जो प्लैनेट आता है वो है सूर्य देवता, ठीक है। सो आई होप आपको ये समझ में आ चुका है कि सूर्य किस तरीके से काम करते हैं। सिर्फ आप सूर्य सूर्य देवता की चीज़ों को सही तरीके से लाइफ में अडेप्ट करोगे, हेल्थ प्रॉब्लम्स काफ़ी हद तक कम हो जाएगी, स्पेशली डिप्रेशन, एंग्जाइटी, ओवर थिंकिंग का जिनको प्रॉब्लम है, सिर्फ इतना सा कर लीजिए। आप समझिए कि सूर्य को ग्रहण कौन लगाता है? सूर्य को ग्रहण लगाते हैं राहुदेव। और राहुदेव कब बली होते हैं, शनि कब बली होते हैं? जिनका रात को काम होता है। आप देखिए, जिनके अभी चंद्रमा शनिदेव की साइन के अंदर बैठा होगा, जिनका भी शनिदेव दशम स्थान से कनेक्ट हो जाएंगे, शनि सूर्य का कॉम्बिनेशन बन जाएगा। रात को देर तक जागने की उनको ऐसा कुछ भी कर्म मिल सकता है जो उनको रात को करना होता है, नाइट शिफ्ट जिसको हम बोलते हैं, नाइट शिफ्ट जिसको हम बोलते हैं, उन ऐसे लोगों को मिलती है। तो सूर्य खराब करता है, जब कर्म के अंदर ही शनि लिखा हुआ है तो फिर सूर्य आ नहीं पा रहा, तो स्केड्यूल खराब हो जाता है। रात सोने के लिए होती है और दिन उठने के लिए होता है। पुष्पक जी, जो आप रेमेडी पूछ रहे थे, ये आप आज ही के लिए रेमेडी है, प्लीज ये रेमेडीज आप देख लीजिए। ओके, प्लीज डोंट स्पैम, आप रेमेडीज लिख लीजिए खाली। अब सूर्य देवता को आपने सूर्य सुबह सूर्य नारायण मंत्र बोलना है। अगर आपका सूर्य बुध के इन्फ्लुएंस के अंदर बैठा हुआ है तो, अगर आपका सूर्य अगर सिर्फ खुद के इन्फ्लुएंस के अंदर, तो राम राम का आप जाप कर सकते हैं। सूर्य अगर राहु के इन्फ्लुएंस के अंदर बैठा हुआ है, राइट, तो आप फिर कृष्ण भगवान का यहाँ पर जाप कर सकते हैं, कृष्ण सूर्य मंत्र का आप जाप कर सकते हैं यहाँ पर। अगर आपका सूर्य शुक्र के अगर प्रभाव के अंदर बैठा है तो फिर कोई तो माता का आप यहाँ पर जाप कर सकते हैं, नॉर्मल बेसिक सूर्य आराधना के बाद, ठीक है। तो बेसिक आई होप आपको ये समझ में आ गया होगा कि सूर्य किन चीजों को रिप्रेजेंट करता है। हेल्थ अच्छा करने के लिए सबसे उपाय इतना सा है। अभी आपको एकदम फ्री ऑफ कॉस्ट मिला हुआ है, बट इसको करके देखिए प्लीज, बट इसको करके देखिए। सूर्य जल अर्पण भी आप कर सकते हैं, हर कोई कर सकता है। सूर्य बारहवें भाव वाला, छठे भाव वाला, अष्टम भाव वाला, दूसरे तीसरे भाव वाला, हर कोई सूर्य को भगवान को जल दे सकता है, तब वो आपकी सोल एनलाइटन होगी, ठीक है। तो आई होप आपको ये बेसिक कॉन्सेप्ट समझ में आ गया होगा। अब हम सूर्य को डिस्कस करेंगे सभी बारह साइन के अंदर कि सूर्य किस तरीके से काम करते हैं। अब आप समझिए कि सूर्य आपके सोल पर्पस को रिप्रेजेंट करता है। जब तक आप सूर्य का काम कर नहीं लेंगे, जब तक आप सूर्य का काम कर नहीं लेंगे, तब तक जीवन के अंदर मुक्ति प्राप्त नहीं हो सकती, क्योंकि वो चीज आपको उधर जाकर देनी है। सूर्य आपकी जो चीजें हैं वो सैक्रिफाइस को रिप्रेजेंट करता है। अगर आपका कुंडली में सूर्य अगर अच्छा होगा, उतना अच्छे तरीके से आप अपने कर्म को निभा पाएंगे। जैसे कि फॉर एग्जाम्पल, मैं आपको एक एग्जाम्पल के थ्रू समझाता हूं। कोई एक इंसान है जो गाड़ी ठीक करता है, कोई एक इंसान है जो सिर्फ गाड़ी ठीक करने का काम कर रहा है, वो दिन में बहुत पैशनेटली गाड़ी का काम ठीक कर रहा है, दो तीन एक्स्ट्रा और सर्विस दे रहा है, वो ऑयलिंग बहुत अच्छे से करके दे रहा है, सामने वाले को कुछ ना कुछ अपग्रेड करके देने की कोशिश कर रहा है, क्रिएटिविटी यूज कर रहा है। पंचम भाव, क्रिएटिविटी यूज करना यहाँ पर बार बार अपनी। The people who are extremely creative, आप देखेंगे डेबिलिटेड सन में भी आपको बहुत क्रिएटिव लोग देखने मिलेंगे, इस पर आगे चर्चा करेंगे। बट मोटा मोटा समझिए कि जो भी लोग क्रिएटिव होते हैं और एक्स्ट्रा देने की कोशिश करते हैं बाय शोइंग their creativity, वो सारे लोग सूर्य के अंडर आते हैं। और उन्हीं लोगों को जीवन के अंदर आप देखिए रिस्पेक्ट मिलता है कि आपने क्या अलग किया।
आपने कितने हिम्मत से किया और आपने क्या अलग किया। It is very important to do something which is out of the box, to give something extra if you really want to become successful. सब लोग देखकर बोल रहे थे ना एमबीए चाय वाला, एमबीए चाय वाला, उन्होंने ही took the same business but उसके अंदर कुछ अलग सा करने की कोशिश की, वो चला और फिर बाद में वो नहीं चला, वो बात अलग है। बट आप देख रहे हो कि एक बिजनेस के अंदर क्रिएटिविटी लाने से, अब वो क्रिएटिविटी आप कौन से लेवल की ला पाओगे वो आपके ऊपर डिपेंड करता है, राइट। सो सूर्य जो होता है वो आप कितना अच्छे से कर्म करोगे उस चीज को रिप्रेजेंट करता है। जहाँ पर भी आपके कुंडली के अंदर सूर्य देवता आकर बैठे हैं, आपको उस राशि से रिलेटेड कर्म करना है। इस वीडियो के अंदर हम राशि पर ज्यादा फोकस करेंगे, हम भाव पर कम फोकस करेंगे। We are going to focus less on the bhavas and more on the rashis, क्योंकि राशिज की एनर्जी समझना इंपॉर्टेंट है, क्योंकि राशि बदली जा सकती है। आप समझ रहे हो, राशि बदलती है, हाउस कभी चेंज नहीं होते, इसीलिए लाल किताब जो होती है वो सिर्फ भाव पर काम करती है। Now coming back to the point, sun in the Aries. अब एरीज की अगर आप एनर्जी देखोगे तो एरीज की एनर्जी कंप्लीटली खुद से रिलेटेड है, पावर से रिलेटेड है, और यहाँ पर आप खुद का उद्धार करने के लिए आए हो। सूर्य जिनका भी आपको एरीज के अंदर मिलेगा, आप देखेंगे कि यहाँ पर ये सिर्फ खुद का बेनिफिट करने के लिए आए हैं, बट अगर ये अच्छे पोजीशन के अंदर होगा तो आप जब खुद का बेनिफिट करेंगे उसके अंदर काफी सारे लोगों का बेनिफिट हो जाएगा, और अगर यही अच्छे सिचुएशन के अंदर नहीं हुआ तो आप देखेंगे कि आप सिर्फ अपना बेनिफिट करेंगे और आपके हाथों से गलत कर्म घटित होंगे। ये बहुत ही सिंपल कॉन्सेप्ट है, ठीक है। ये सूर्य का अच्छा होना बहुत ज्यादा जरूरी है, because you will be the most important part. सूर्य अगर एरीज के अंदर आकर बैठा हुआ है, मतलब आपका कर्म आप खुद हो, आपका कर्म ना आपके फैमिली से रिलेटेड है, ना आपके स्पाउस से रिलेटेड है, ना आपके दशम भाव, ना आपके कर्म, आप खुद ही एक कर्म हो। These people are self products. सूर्य जब भी एरीज के अंदर होता है, मैं ऐसे लोगों को बोलता हूं कि आप जब बिजनेस खोल रहे हो ना, और अगर मंगल अच्छे सिचुएशन के अंदर बैठा है तो अपने नाम पर बिजनेस खोलो, अपने नाम पर बिजनेस खोलो, किसी और के नाम पर बिजनेस खोलने की यहाँ पर जरूरत नहीं है, आपके नाम से ही बिजनेस चल जाएगा। क्यों? क्योंकि आपका सूर्य उच्च का बै-, उच्च का बैठा हुआ है। एग्जैक्टली मेन कैरेक्टर की जो एनर्जी होती है वो सूर्य रिप्रेजेंट करता है। अब आपने देखा होगा कि कुछ लोग होते हैं जो बार-बार कांच के अंदर देखते हैं, सेल्फ ऑब्सेस्ड होते हैं, खुद के बारे में बात करना बहुत ज्यादा पसंद होता है। सूर्य आपको एरीज के अंदर देखने मिलेंगे। अब आप देखिए पहला भाव जो होता है ना वो पर्सनालिटी के साथ भी रिप्रेजेंट करता है कि डिफरेंट पर्सनालिटीज जो है, हर एक की पर्सनालिटी अलग-अलग होती है, राइट। पर्सनालिटी आप कहां से देखते हो? एरीज के अंदर देखते हो। एरीज के अंदर मंगल आकर बैठ गया तो हार्श पर्सनालिटी, सूर्य आकर बैठ गया डोमिनेटिंग, शुक्र आकर बैठ गया सॉफ्ट पर्सनालिटी, जुपिटर आकर बैठ गया गुरु तत्व बढ़ गया, बुध आकर बैठ गया तो बंदा बहुत ज्यादा टेक्निकल हो गया, यहाँ पर राहु आकर बैठ गया भ्रमित हो गया, डिपेंड करता है यहाँ पर, राइट। तो सूर्य जो होता है वो जो एरीज जो राशि होती है वो आपकी पर्सनैलिटी को रिप्रेजेंट करती है और आपके खुद को भी रिप्रेजेंट करती है। तो ऐसे जो भी कार्य होते हैं जो सेल्फ डेवलपमेंट के लिए किए जाएं, जैसे कि आप देख सकते हैं ये लोग जिम ट्रेनर हो सकते हैं, ये लोग बहुत अच्छे डॉक्टर्स हो सकते हैं, ये लोग ऐसा कुछ काम करते हैं जो पर्सन को डायरेक्टली इंपैक्ट करे, जिसका डायरेक्ट इंपैक्ट इंसान की पर्सनैलिटी पर हो। They can be very good teachers as well. सूर्य उच्च के आप देखेंगे आपको बहुत अच्छे टीचर्स भी यहां पर देखने मिलेंगे, ठीक है। तो एरीज की एनर्जी है कि जो लोगों के लाइफ के अंदर चेंज ला रहे हैं, तो ऐसे लोग काम बहुत बड़ा कर सकते हैं। क्यों बड़ा कर सकते हैं? क्योंकि ये लाइफ के अंदर चेंज ला रहे हैं लोगों के। अब आप समझिए कि आप अपने प्रोफेशन के अंदर खुश नहीं हैं, आप अपने प्रोफेशन के अंदर आपको रिस्पॉन्सिबिलिटी नहीं मिल पा रही है, आपका सूर्य अगर उच्च का बैठा है आप कभी खुश नहीं हो पाएंगे। You always have to make sure that you are contributing to the society and society can see that you are contributing something. आप यहां पर सेल्फिश नहीं हो सकते, आपके मोटिव के अंदर किसी और का मोटिव होना जरूरी है, तब जाकर आपका सोल कर्मा पूरा होगा।
नहीं तो आपका सोल कर्मा कभी पूरा नहीं हो सकता। ऐसे लोगों को मैं अक्सर कहता हूँ रेमेडी के तौर पर कि आपको जाकर वर्कआउट करना है, रेगुलर बेसिस पे आपको वर्कआउट करना है। जितना आप वर्कआउट करेंगे उतना आपको अच्छा रिजल्ट देखने मिलेगा, क्योंकि खुद को सबसे पहले साम संभाल कर रहे हैं। सूर्य नमस्कार आपको करना चाहिए, सूर्य नारायण के मंत्र का आपको पाठ करना चाहिए। अगर ऐसी कोई भी एक स्किल है जिसके अंदर आप अच्छे हो, जैसे कि जैसे कि बॉक्सिंग हो गया, जैसे कि जहां पर आप अपना एग्रेशन भी एक निकाल सकते हो और अपने आप को शांत भी कर सकते हो, ऐसे कोई भी स्किल्स आपके लिए बहुत ब्यूटीफुल तरीके से काम करेंगे। आपके शरीर के अंदर बॉडी का जो हीट है वो लेवल बहुत ज़्यादा हो सकता है, आपका सिर गर्म रहना, आपके हाथ हथेलियां गर्म रहना आपकी, ये आप देख सकते हैं। दूसरा आप देखेंगे कि ऐसे जो लोग होते हैं जिनका सूर्य एरीज के अंदर होता है, ये लोग कई बार लोग इनको मिस्टेक कर सकते हैं। लोग आप, या आप बहुत ज़्यादा सेल्फ सेंट्रिक हो सकते हो, लोग आपको आकर बोलेंगे कि आप सिर्फ खुद के बारे में बात कर रहे हो, बट आपको ये बात कभी रियलाइज नहीं हो पाएगी। तो आपको ये बात ध्यान में रखना बहुत ज़्यादा ज़रूरी है। अब यही देखिए, सूर्य अगर अष्टम के अंदर चले जाए, बारहवें के अंदर जाकर उच्च का हो जाए, कई बार अगर छठे के अंदर उच्च हो जाए गलत प्लैनेट के साथ, यानी कि मेलिफिक एस्पेक्ट के साथ, तो फिर ये खराब रिजल्ट भी दे सकता है, ठीक है। बट आप देखिए कि इस जब सूर्य छठे, आठवें या बारहवें के अंदर होता है ना, तब ये एक कारक तत्व को खाता है। सूर्य के एक कारक तत्व को तो ये खाएगा खाएगा, बाकी के अंदर अच्छा रिजल्ट देगा। अब आप देखिए कि सूर्य जो है वो किसी का अष्टम भाव के अंदर जाकर एग्जॉल्टेड कंडीशन के अंदर बैठा। अब हो सकता है कि वो बंदा पैसा बहुत अच्छा कमाए, हो सकता है बहुत उसको लीनियज से कुछ ना कुछ मिल जाए, बट फादर के साथ रिलेशनशिप के अंदर फिर अप्स एंड डाउन्स क्रिएट करेगा। अगर सूर्य बारहवें भाव के अंदर है तो हो सकता है आप अपने फादर के बहुत ज्यादा क्लोज हो, हो सकता है कि आप अपने फादर के बहुत ज्यादा क्लोज हो, बट या तो आपको फादर से दूर जाना पड़ गया, या तो आपके फादर आपको जल्दी छोड़कर चले गए, क्योंकि मरण कारक का स्थान भी होता है सूर्य का बारहवें भाव के अंदर। यही छठे भाव के अंदर आप देखेंगे कि अगर सूर्य बैठा हुआ है तो हो सकता है कि आप जिस काम, जो काम आप कर रहे हो वो काम के अंदर आप बहुत अच्छे हो, बट आपका मन नहीं लग पा रहा है वो काम के अंदर, आपको ऐसा फीलिंग नहीं आ रहा है कि मुझे ये काम करना चाहिए, ठीक है। तो सूर्य जो है वो आप देखिए अफ्लिक्टेड कंडीशन के अंदर होता है, तो ऐसा नहीं है कि कंप्लीटली वो आपके सारे अपने गुण हर लेता है, वो कुछ एलिमेंट्स को कैंसिल करता है। जैसे अगर सूर्य आपको लिब्रा के अंदर देखने मिले, आपको मैं multiple film stars, billionaires, millionaires बता सकता हूं जिनका सूर्य लिब्रा के अंदर बैठा हुआ है। सप्तम भाव क्या होता है, लोग आपको किस तरीके से परसीव कर रहे हैं, सूर्य की तरह से परसीव कर रहे हैं। किसकी कुंडली में आप ये देखेंगे, शाहरुख खान की कुंडली के अंदर आप देखिए बादशाह नाम भी कैसा है, विराट कोहली, सूर्य आप देखेंगे कि लिब्रा के अंदर जाकर बैठा हुआ है। और भी मल्टीपल हॉलीवुड स्टार्स भी हैं, आप देखेंगे सूर्य लिब्रा के अंदर क्यों यहां पर बैठा हुआ है कि लोग एक किंग की तरह आपको परस्यू करें, बट वो एक कारक तत्व को हार्म करेंगे। विराट कोहली के केस में भी क्या किया, फादर को ले लिया। शाहरुख खान के केस में क्या किया, फादर को ले लिया। एक एक एंटिटी को वो छीन लेता है और फिर दूसरी एंटिटी की तरफ वहां पर आपको रिजल्ट देखने मिलेगा। सूर्य जिस भी घर के अंदर जाकर बैठेंगे उस घर को जलाएंगे तो कुछ ना कुछ तो वहां से लेंगे, चाहे उच्च के हो चाहे नीच के हो, ठीक है। तो सूर्य अगर आपका एरीज के अंदर है तो आपका खुद पे फोकस होना बहुत ज्यादा इंपॉर्टेंट है। एंड ऑलवेज रिमेंबर that आपके काम के अंदर कोई ऐसा कर्म छुपा होना होना चाहिए जिसके वजह से लोगों का फायदा हो रहा है, तभी जाकर आपका जो स्व का कर्म है वो पूरा हो पाएगा।
Now sun in Taurus, अब आप समझिए कि आपको कहां पर देना है, वो कौन से घर को जला रहा है। फैमिली के अंदर ही आपको प्रॉब्लम्स देखने मिलेंगी, बट फैमिली की ही रिस्पॉन्सिबिलिटी होगी जो आपको पूरी करनी पड़ेगी। या आप सूर्य दूसरे भाव से भी देख लीजिए। आप देखिए सूर्य दूसरे भाव के अंदर क्यों पैसा देता है। आप देखिए आपके फैमिली के अंदर आप अक्सर देखेंगे सूर्य सेकंड हाउस के अंदर कि आपके फैमिली के अंदर ऐसा कोई तो इंसान होगा जिसने पहले बहुत ज़्यादा पैसा कमाया होगा। आपके दादाजी हो सकते हैं, आपके परदादाजी हो सकते हैं, और फिर उनके पास सडनली पैसा कम हुआ और फिर आपका जन्म हुआ। अगर ये सूर्य अच्छे डिग्निटी के अंदर तो फिर आप अपने फैमिली के अंदर पैसा कमाएंगे। आप वो जो इच्छाएं हैं फैमिली की वो आप इच्छाएं पूरी करेंगे, जिसके अंदर आपको प्रॉब्लमेटिक सिचुएशन देखने मिलेगा, जिसके अंदर आपको प्रॉब्लमेटिक सिचुएशन देखने मिलेगा, बट फैमिली आपकी खुश रहेगी। ठीक है, तो आप देखिए कि आपकी जो रिस्पॉन्सिबिलिटी है वो आपके फैमिली की ओर पर है, वो जो रिस्पॉन्सिबिलिटी है वो आपकी स्पीच की है कि आप किस तरीके से बोलेंगे, किस तरीके से आप लोगों से बात करेंगे। आपकी व्याख्या जो करने की तरीका वो बहुत अच्छा होना चाहिए वहां पर। अगर आप अच्छे लोग तरीके से लोगों से बात नहीं करेंगे, आप देखिए आपका बिजनेस नहीं बन पाएगा। आप देखिए आप ऐसे कोई बिजनेस के अंदर हो सकते हैं जिसके अंदर आप बहुत अच्छा पैसा कमाएं। मोनोपोलिस्टिक बिजनेसेस को ये रिप्रेजेंट करता है, अपने फैमिली बिजनेस को आगे लेकर जाना ये रिप्रेजेंट करता है। आप देखिए कि किसी के फादर होते हैं वो बहुत मेहनत से अपना बिजनेस बढ़ाते हैं, बहुत मेहनत से बिजनेस बनाते हैं। मैं आपको एक एग्जाम्पल देता हूँ कि एक, एक, एक बंदा आया मेरे पास, सूर्य उसका टॉरस के अंदर बैठा हुआ था टेंथ हाउस के अंदर, और उसका जो शुक्र था वो अष्टम भाव के अंदर जाकर बैठा हुआ था। उनके जो फादर थे उनका बिजनेस था और उनका बिजनेस अच्छा चल रहा था, बट उसके फादर ना टेक्नोलॉजिकली एडवांसमेंट में नहीं आ पा रहे थे, और उसका सूर्य राहु था एक्चुअली टॉरस के अंदर। तो वो बंदा ने सॉफ्टवेयर इंजीनियरिंग किया हुआ था। अब वो आकर बोलता है कि मुझे जॉब नहीं मिल रही है, मेरा काम सही तरीके से हो नहीं पा रहा है, मेरा ये है, मेरा वो है। उसने बहुत सारी बातें की यहाँ पर आकर। मैंने सिर्फ उसको दो सवाल पूछे कि आपके फादर क्या काम करते हैं, आपका सूर्य टॉरस के अंदर बैठा हुआ है। तो उसने बताया कि मेरे फादर का एक छोटा सा रेस्टोरेंट का चेन है और दो रेस्टोरेंट्स उन्होंने खोल चुके हैं, और एक रेस्टोरेंट I think Kochi में कहीं तो भी है और एक रेस्टोरेंट उनका I guess so south में कहीं तो भी है, I don't remember, पुरानी कंसल्टेशन थी ये। तो राहु वहां पर आकर बैठे हुए हैं। मैंने बोला उसको कि आप जॉब मत ढूंढिए, आप एक काम करिए, आप इसको ना एक क्लाउड किचन में बनाने की कोशिश करिए, या फिर ऐसा कुछ करने की कोशिश करिए कि आप इसको राहु के कारक तत्व के थ्रू इंटरनेट का यूज करके अपने फादर के ही बिजनेस को एक्सपांड कर पाओ ताकि वो चल पाए। उसने वही किया और फिर बाद में आगे जाने के बाद इट्स इट्स अ वेरी काफ़ी टाइम हो गया है कंसल्टेशन, डेढ़ एक डेढ़ साल हो गया मेरी बात नहीं हुई। विनय जी शायद उनका कुछ नाम है, एनी which ways, तो उन्होंने यही किया। सेकंड जो साइन होता है टॉरस का साइन होता है, शुक्र का साइन होता है, वैभव के अंदर फादर आकर बैठे हैं, राहु वहां पर आकर बैठे हैं, और अष्टम स्थान का यूज करना है यहाँ पर, फादर की प्रॉब्लम्स को लेना शुक्र के थ्रू और अपने राहु के थ्रू, अपने सॉफ्टवेयर के थ्रू। उन्होंने यही किया कि कुछ तो सॉफ्टवेयर बिल्ड किया और जो जो क्लाउड किचन होते हैं उसको एक ऑटोमेटिक तरीके से चेन सेट कर दी उसकी, और अभी उनके चार या पांच रेस्टोरेंट्स हैं और वो कंप्लीटली वो बंदे ने जॉब छोड़ दिया and now he is working with his father. अब ये सूर्य राहु बैठा हुआ है, उनके फादर की हेल्थ भी खराब हुई, उनके फादर के मल्टीपल अप्स एंड डाउन्स भी आए, बट अब आप इसको पेंडिंग कर्मा को अगर आप समझने की कोशिश करेंगे, इस बंदे का पेंडिंग कर्मा क्या था? इस बंदे का पेंडिंग कर्मा यह था कि जो सूर्य मेरे फादर जो पैसा कमाने की कोशिश कर रहे हैं टॉरस के अंदर, मैं राहु लेकर आऊं इसके अंदर और मेरे फादर के बिजनेस के अंदर इन एलिमेंट्स को मिक्स करूं और यहां पर अष्टम भाव एक्टिवेट करके जो चीजें मेरे फादर के अष्टम भाव को एक्टिवेट करेंगी, उम्र हो चुकी फादर की फिफ्टी सिक्स फिफ्टी सेवन, और उस चीज को लेकर मैं आगे बढ़ने की कोशिश करूं तब बिजनेस चल पाएगा। जॉब छोड़ दी उस बंदे ने, जॉब उस बंदे ने छोड़ दी।
सो, कई बार क्या होता है ना, जीवन के अंदर बहुत छोटी चीजें होती है जो आप सही कर लेंगे अगर सूर्य की, तो आपको सोल पर्पस मिल पाएगा। उसका सोल पर्पस सिर्फ इतना सा था कि मुझे मेरे फादर के बिजनेस को बढ़ाना है, बट वो सोल पर्पस के साथ क्या चीजें आई, उसके साथ पैसा आया, उसके साथ फ्रीडम आया सूर्य के साथ, उसके साथ प्योरिटी आई, काम करने की ताकत आई, खुद का बिजनेस आया, किसी चीज को समझने की यहाँ पर जरूरत नहीं पड़ी, इतनी सारी चीजें हुई ना उसके साथ, तो ये बाय प्रोडक्ट सारे सूर्य के मिले। अब आप देखिए कि उसका कर्म कुछ और था, बट उसके कर्म कुछ ना कुछ, ये सूर्य राहु की युति अच्छी कंडीशन के अंदर बैठी हुई है, सामने से जुपिटर एस्पेक्ट कर रहे हैं चौथे भाव से, तो ब्यूटीफुल तरीके से ये काम हो गया। अब यही अगर अच्छे सिचुएशन में होता तो फादर का काम करना पड़ता, बट बाप बेटे में फिर बनती नहीं, ठीक है। तो एक छोटी सी चीज होती है कि अगर आपको एक कॉम्बिनेशन मेलेफिक दिख रहा है तो भी आप सेम ही उसको बोलो कि फादर के साथ जाकर आप काम कर सकते हो, बट फिर आपको मुंह बंद रखना पड़ेगा, आपको ये उंगली लेकर अपने होठ पर रखनी पड़ेगी, तब जाकर आप काम करोगे कि फादर आपको आपका सुनाएंगे, बट वो आपके फ्रीडम की फिर कीमत होगी। सो that is how आप कॉम्बिनेशन को देखकर प्रेडिक्ट करते हो। तो फैमिली से रिलेटेड कोई ना कोई आपका कर्म है, कुछ ना कुछ आपको देना बचा हुआ है, ठीक है। I hope आपको बेसिक समझ में आ गया होगा। Sun in Gemini, now sun in Gemini is a very beautiful position. आप समझो कि आपके जीवन के अंदर आपकी क्रिएटिविटी जो है वही सब कुछ होगी। आपको अपने छोटे भाई बहनों के लिए, आपको सोसाइटी के अंदर जो बच्चे हैं उनके लिए कुछ ना कुछ करना है, और यही आपका पेंडिंग कर्मा होता है। आप देखिए ऐसे लोग बिजनेसेस के अंदर होते हैं जो कि ट्रैवल का बिजनेस करवाते हैं लोगों को, जो कि खिलौने बनाकर बेचते हैं, क्योंकि जो सन होता है, सन और मार्स आपके मैन्युफैक्चरिंग को भी रिप्रेजेंट करते हैं। तो जो लोग मैन्युफैक्चरिंग का काम करते हैं, सूर्य अगर आप जेमिनाई के अंदर देखेंगे, बच्चों का काम करना, स्कूल छोटे छोटे बच्चों को सिखाना, डे केयर का काम करना, या फिर कम्युनिकेशन के अंदर कम्युनिकेशन हेवीली इन्वॉल्व होता है इनके काम के अंदर, क्योंकि इनके सोल को सेटिस्फैक्शन तभी मिल पाएगा जब ये कम्युनिकेट करेंगे। आप सूर्य अगर जेमिनाई के अंदर है, आप इनको बंद कर दो एक रूम के अंदर, ये पागल हो जाएंगे। इनको या तो चैट करना है, या तो इनको सोशल मीडिया पे रहना है, या तो इन लोगों को कुछ ना कुछ ऐसा करना है जो कम्युनिकेशन जिसके अंदर बना रहे। वो एक बुध की एनर्जी है, आत्मा एक छोटे बच्चे के अंदर जाकर बैठ चुकी है। ये लोग को मल्टीपल कर्म ट्राई करने होते हैं। ये लोग कब जीवन के अंदर सक्सेसफुल होते हैं? जब एक ही काम को अलग तरीके से कर कर बताते हैं। एक एग्जाम्पल के थ्रू समझते हैं। एक्चुअली the thing is, जैसे मैंने आपको कहा कि पुराने टाइम के अंदर ना, I have मेरा मेरा फूड बिजनेस खोलने का मुझे बहुत ज़्यादा मन था, मुझे फूड के अंदर बहुत ज़्यादा इंटरेस्ट है। सो आई मैं जहाँ पर भी घाटकोपर, there is a place in Mumbai, I have talk to a lot of people there, and जो भी लोग रेडी लगा के बैठते हैं मैं बात कर लेता हूँ उनसे और चार्ट भी मांग लेता हूँ साथ साथ में। पहले मैं क्या करता था, अभी नहीं करता हूँ because यहाँ पे है नहीं। तो एक बंदा था जो कि आइसक्रीम बेचता था, आइसक्रीम बेचने का उसका काम था। सूर्य अभी जेमिनाई के अंदर आकर बैठा हुआ है। तो इन इनसे ऐसे ही बात करते करते मैंने सिर्फ उनको बोला, और आइसक्रीम का नॉर्मल बिजनेस ठेला लेकर बैठते हैं, पता है वो मारवाड़ी आइसक्रीम वाले होते हैं जो फालूदा डालते हैं, फिर वो आइसक्रीम का स्कूप डालते हैं उसके अंदर, वो वाले थे वो। तो बोला कि बिजनेस ठीक ठाक चल जाता है, पर उनका बिजनेस फिर भी चलता है, दिन के दो ढाई हज़ार रुपये हम कमा लेते हैं, एंड you know बात चल रही थी। तो मेरे दिमाग में सिर्फ इतना सा आया जब मैंने चार्ट बोला, सूर्य इनका जेमिनाई के अंदर बैठा है और इनका जो बुध है, बुध जो है इनका वो जाकर मकर राशि के अंदर बैठा हुआ है। अब आपको क्या करना चाहिए इसके अंदर, आप ये आइसक्रीम के अंदर क्या नया कर सकते हो, कुछ भी नया करो, कुछ तो क्रिएटिविटी लेकर आओ और बस इसके अंदर आपको एक और हाथ की जरूरत पड़ेगी, अगर आपका कोई छोटा भाई बहन है, अगर वो फ्री हो तो आप इसको उस बिजनेस के साथ ज्वाइन करवा दो। बस उसका लकीली छोटा भाई भी था तभी, उसने उसको बिजनेस के अंदर बोला कि कॉलेज के बाद पार्ट टाइम के लिए उसके भाई को भी बुला दिया और उसने वो लेकर आया। फिर बाद में उसने, मैंने बोला, उसका कॉल भी आया था, सर ये मशीन ले लूँ क्या मैं? बोलता है कि सर ये मशीन मैं ले लूँ क्या? तो जिनका इतना वो एक, एक मशीन आती है, उसने फिर वो चाइना से मंगाई, डेढ़ लाख रुपए की मशीन आती है। ही टुक that risk का, ये कंसल्टेशन का कोई ऐसा ये नहीं था कि मैंने, पर उसने वो बात सच में सुनी। और एक मशीन होती है जिसके ऊपर आप जैसे दूध डालते हो ना, वो मशीन रोल होती रहती है और फिर उसके ऊपर से आप आइसक्रीम बना सकते हो। आपने इंस्टाग्राम पे बहुत सारी रील्स देखी होंगी। उसने वो, वो समय शुरू किया आज से इतने साल पहले, when I was there in India, आज से साढ़े तीन साल चार साल पहले उसने ये शुरू किया था। And that is what is worked for him कि उसने थोड़ा सा टेक्निक को चेंज किया। अब आप देखिए कि उसने वही एक छोटे भाई को भी बिजनेस के अंदर ले आया, तो थोड़ा उसको एक्टिवेट कर दिया और कुछ ना कुछ यहाँ पर क्रिएटिविटी भी दिखाई। तो पर यहाँ पर समझो ऋण है, पर यहाँ पर समझने की बात यह है कि ऋण है क्योंकि छोटा भाई को तो पैसा देना पड़ेगा, बिजनेस खुद का है, बट सूर्य बैठा हुआ है तो सूर्य जेमिनाई के अंदर छोटे भाई को ऋण, छोटे भाई को सैलरी देते थे और कुछ क्रिएटिविटी लेकर आए अपने काम के अंदर और देखिए कि अच्छे तरीके से काम कर लिया। अब यहाँ पर आप देखिए, आपको एक पॉइंट समझना बहुत इंपॉर्टेंट है कि उन्होंने ये बात क्यों सुनी, उन्होंने ये बात क्यों सुनी, इस चीज को समझना बहुत ज्यादा इंपॉर्टेंट है, क्योंकि आप समझिए कि तीसरा भाव जो होता है, आपकी जो जेमिनाई होती है वो आपके सबकॉन्शियस माइंड की भी होती है। आपका सूर्य तीसरे भाव के अंदर और तीसरे राशि के अंदर बहुत अच्छे तरीके से काम करता है क्योंकि आप सबकॉन्शियस माइंड की सुनते हैं। किसी रेडी वाली के लिए डेढ़ लाख रुपया खर्च कर कर मशीन लाना, फॉरेन से मंगाना, कॉन्टैक्ट लगा के is not a small thing, but he just listen to his subconscious और बिजनेस ट्रिपल कर दिया और दुकान डाल दी, तो अच्छा यहाँ पर हो गया। So you see that that is how it works कि आपको पता नहीं कि कभी क्या हो जाए, बट आप अगर अपने सूर्य को सही तरीके से रियलाइज कर लोगे तो आपका जो सोल कर्मा है आप उसके साथ अगर अलाइन हो जाओगे। क्यों? क्योंकि बिजनेस क्यों बढ़ा? क्योंकि भाई को भी लेकर आए ना, तो भाई को भी सैलरी देनी है, तो भाई का भी भाग्य यहाँ पर काम आया, राइट। तो सूर्य अगर आपका मोटा मोटा अगर जेमिनाई के अंदर बैठा हुआ है, try to change the society in in a very creative way. Always help who are younger to you. किसी भी यंगर इंसान को कॉन्टैक्ट्स देने की कोशिश करिए, उनको आप आगे बढ़ाने की कोशिश करिए। कोई यंग अगर आपके पास आ जाता है और बोलता है कि मुझे अभी, जैसे कि कोई, कोई एस्ट्रोलॉजर है, अगर मेरे पास कोई आ जाता है कि जो कि बारह साल का है, पंद्रह साल का है, जो मुझे बोलता है कि मुझे एस्ट्रोलॉजी सीखनी है, और अगर मैं उसकी कुछ मदद कर देता हूँ तो आप देखिए सूर्य जेमिनाई का अच्छा होने लग जाएगा। This was just an example, ठीक है। सो आई होप आपको ये बेसिक समझ में आ गया होगा। Now sun in cancer, अब आप समझिए this is not a very good placement. आप समझिए सूर्य तीसरे भाव के अंदर, तीसरा भाव आपके कर्म का होता है, दूसरे भाव के अंदर आप पैसे कमा रहे हो, आप बोल रहे हो, आप कर्म कर रहे हो। लगन के अंदर तो कर्म करना ही है, लगन के अंदर सबसे ज्यादा कर्म होता है। आप समझिए, आप ये सूर्य देवता की सबसे एक, देखिए सूर्य देवता ऐसे प्लैनेट है जो कभी काम करना बंद नहीं करते। फिर से I am कम, थोड़ा सा मैं टॉपिक से हट रहा हूं, बट आपको एक कॉन्सेप्ट समझना आपके लिए बहुत ज्यादा इंपॉर्टेंट है, ठीक है। कि आप देखिए कि ऐसी कौन सी चीज है जो कभी काम करना बंद नहीं करती, ऐसी कौन सी चीज है जो कभी काम करना बंद नहीं करती।
आपकी बॉडी, आप सांस ले रहे हो ऑटोमेटिकली, आपकी दिल की धड़कन ऑटोमेटिकली चल रही है, आपके बॉडी के अंदर एंजाइम्स प्रोड्यूस हो रहे हैं। आप दिल की धड़कन अगर आपकी रुक जाए ना दो ढाई तीन मिनट के लिए, आप समझिए कि फिर सूर्य बचेगा ही नहीं। सूर्य आपके उत्पत्ति का कारक, तो लगन जहां पर सूर्य एग्जॉल्ट होते हैं, लगन हमेशा काम कर रहा है, हमेशा। क्यों लगन के अंदर युति बोलते हैं मंगल की और सूर्य की? ब्लड हार्ट जो होता है वो आपका सूर्य होता है और आपका मंगल आपका ब्लड होता है। तो हार्ट मंगल को पंप कर रहा है। कुंडली के अंदर जो पहले भाव के अंदर एग्जॉल्टेड प्लैनेट बैठा हुआ है वो आपके ब्लड को पंप कर रहा है मंगल को, तब जाकर मंगल पहले से लेकर अष्टम भाव तक क्रिएट कर पा रहा है सारी की सारी जो आपको जो भी शरीर की जो भी चीजें होती है जहां पर एनर्जी होता है, क्योंकि ब्लड ब्लड जहां पर पहुंचता है वहां पर एनर्जी लेकर जाता है और वो कार्यों को आगे बढ़ाता है। इसीलिए कुंडली के अंदर आप देखिए कि जो भी प्लैनेट सूर्य से अष्टम चले जाए या सूर्य से छठे भाव के अंदर चले जाए, उस प्लैनेट तक सही तरीके से ब्लड नहीं पहुंच रहा है, उस प्लैनेट तक सही तरीके से ब्लड नहीं पहुंच रहा है। आप देखेंगे वो प्रॉब्लम, वो जो बॉडी का जो पार्ट है उधर आपको प्रॉब्लम होने लग जाएगी। जैसे कि फॉर एग्जाम्पल किसी का अगर सूर्य ग्यारहवें भाव के अंदर है, किसी का सूर्य अगर ग्यारहवें भाव के अंदर है, तो आप बताइए कि ग्यारहवें भाव से अष्टम भाव कौन सा होता है? प्लीज बताइए ग्यारहवें भाव से अष्टम भाव कौन सा होता है? ग्यारहवें भाव से अष्टम भाव कौन सा होता है, प्लीज बताइए। छठा भाव होता है, छठा भाव होता है ग्यारहवें भाव से अष्टम भाव। तो आप देखिए जिनका भी सूर्य आपको ग्यारहवें भाव के अंदर देखने मिलेगा, उनके पैर या तो आपको बहुत ज्यादा पतले देखने मिलेंगे या तो उनको पैरों का दर्द देखने मिलेगा अगर ये सूर्य खराब डिग्निटी के अंदर बैठा हुआ है तो। ये सूर्य अगर खराब डिग्निटी के अंदर बैठा हुआ है तो आपको प्रॉब्लम देखने मिलेगी। लगन का अगर सूर्य बैठा हुआ है तो आप देखेंगे कि ऐसा जो इंसान होता है उसको जेनिटल एरियाज के अंदर कोई ना कोई प्रॉब्लम देखने मिल सकती है। ये बहुत बड़ी पॉसिबिलिटी बनती है क्योंकि अपने अष्टम वहां पर प्रकाश नहीं पहुंच पा रहा, वहां पर मंगल नहीं पहुंच पा रहा, ठीक है। सो ये छोटे छोटे डिक्टेम हैं, आपको ये समझना इंपॉर्टेंट है। पैर पतले हो सकते हैं, पैर के अंदर एक अलग सी अनकंफर्टेबिलिटी महसूस होती है, पीठ के अंदर एक अलग सी कंफर्टेबिलिटी महसूस होती है, एंकल इशू, एग्जैक्टली राइट। तो सूर्य से जहां पर अष्टम भाव जो भी होगा ना, वहां पर आप देखिए ज्यादा सूर्य का प्रकाश नहीं पहुंच पा रहा, तो सूर्य आपके प्रकाश को भी रिप्रेजेंट करता है। अब आप समझिए कि I hope आपको ये बेसिक कॉन्सेप्ट क्लियर हो गया होगा। Now coming back to the point, sun in Cancer. सूर्य जब आप कैंसर के अंदर देखेंगे तो देखिए कैंसर एक तो है वाटर एलिमेंट, और सूर्य को जाकर कर्म करना पसंद है क्योंकि सूर्य दशम भाव के अंदर दिग्बली होते हैं, टेंथ कैप्रिकॉन के अंदर सूर्य कर्म के कारक होते हैं। अब यहाँ पर क्या होता है ना कि सूर्य जब कैंसर के अंदर आएंगे, अगर ये खराब डिग्निटी के अंदर हुआ ये सूर्य, तो आप क्लियरली देख सकते हैं अगर आपके फादर जीवन के अंदर इतना धन अक्यूमुलेट नहीं कर पाए, इतनी रिस्पेक्ट अक्यूमुलेट नहीं कर पाए, अगर आपके फादर बहुत ज़्यादा इमोशनल हैं, अगर आपके घर के मेजर डिसीजन आपके मदर लेती है, अगर आपके मदर ने आपके फादर की रिस्पॉन्सिबिलिटी उठाई हुई है, फादर कहीं दूर चले गए, कहीं कुछ हो गया और मदर फादर जैसे बन के उन्होंने अगर कार्यभार संभाला है, क्योंकि चौथा भाव किसका होता है, चौथी साइन किसकी होती है, आपकी मदर की होती है। So the responsibilities of mother would be, responsibilities of father would be fulfilled by the mother and she will act as a father. तो मदर बहुत ज्यादा स्ट्रांग हो सकती है यहां पर, या फिर आप देखेंगे फादर को यहां पर कुछ ना कुछ खराब देखने मिल सकता है। ऐसा इंसान बहुत ज्यादा इमोशनली इंस्टेबल हो सकता है क्योंकि आप समझिए एक आग के गोले को लाकर आपने एक पानी के अंदर डाल दिया, फ्लोइंग वाटर के अंदर डाल दिया, तो आप समझ रहे हैं, ये इमोशनल इंस्टेबिलिटी को बताता है। ये इसको भी बताता है कि आप हो सकता है बहुत ज़्यादा पुश्तैनी घर से आए, आपको बहुत ज़्यादा ऑलरेडी पैसा हो आपके घर के अंदर के, कोई ना कोई ऐसा हो घर के अंदर, आपके ताया जी स्पेशली आपके ताऊ जी हो सकते हैं, आपके कोई अंकल हो सकते हैं, आपकी मदर की साइड पर कोई ना कोई हो सकते हैं जो बहुत ज़्यादा अमीर हो, जो आपकी हेल्प करते हो। ये भी पॉसिबिलिटी देखने मिल सकती है। इमोशनली बैलेंस करना अपने आप को बहुत ज़्यादा ज़रूरी है। सूर्य जब कैंसर साइन के अंदर होते हैं तो आप देखेंगे एक और ये कि फादर के साथ अल्टीमेट कनेक्शन आपको देखने मिल सकता है, क्योंकि चौथा भाव जो है वो आपके कनेक्शन को भी रिप्रेजेंट करता है। चौथा भाव जो है वो आपके कनेक्शन को रिप्रेजेंट करता है। तो हो सकता है कि आप अपने फादर के साथ बहुत ही ज़्यादा कनेक्टेड हो और फिर ट्रांसफॉर्मेशन जो जीवन के अंदर आए वो फादर के जाने के बाद आए, फादर से दूर जाने पर आए, ये भी आप देख सकते हैं। एक और बात देखिए कि सूर्य जब चौथे के अंदर होता है ना, ये फेम का भी योग बताता है। ये these people can be famous as well, these people can be very famous as well, क्योंकि चौथा भाव जो होता है पब्लिक आपसे इमोशनली किस तरीके से कनेक्ट हो रही है, सूर्य की वजह से कनेक्ट हो रही है। तो people will perceive you like a sun in the, in the, you know, in the society. तो ये सूर्य की कुछ क्वालिटीज है। अब आपको क्या करना है, आपको कर्म क्या आपका बाकी बाकी रह गया है। सूर्य अगर आपके कैंसर के अंदर है, आपका काम यहां पर लोगों को हील करना है। You have to make sure that you are healing people, okay. चंद्रमा पर यहाँ पर बहुत कुछ डिपेंड करता है कि आप कितना हील कर पाएंगे, बट आपका काम हीलिंग से होगा। आप बहुत अच्छे डॉक्टर्स हो सकते हैं, आप बहुत अच्छे साइकिक्स हो सकते हैं, आपका इंट्यूशन बहुत ज़्यादा अच्छा हो सकता है, आप बहुत ज़्यादा इमोशनल हो सकते हैं। आपके काम के अंदर आप लोगों को किस तरीके से इमोशनल स्टेबिलिटी प्रोवाइड कर रहे हो, आपका काम ही है, आपका कर्म ही है, ठीक है। तो I hope आपको बेसिक ये समझ में आ गया होगा। और आप देखिए कि जीवन के अंदर सूर्य अगर, अगर आपका कर्क के अंदर बैठा है तो रिस्पॉन्सिबिलिटी आनी है, रिस्पॉन्सिबिलिटीज के लिए आपको तैयार रहना चाहिए। यहां पर रिस्पॉन्सिबिलिटी आएंगी ही आएंगी। यहां तो मदर की रिस्पॉन्सिबिलिटी आएगी, फादर की रिस्पॉन्सिबिलिटी आएगी, सिबलिंग की रिस्पॉन्सिबिलिटी आएगी, कोई ना कोई रिस्पॉन्सिबिलिटी आएगी। आपको ऐसे लगेगा कि मैं हमेशा मेरे सिर पे इतना बड़ा भार क्यों रहता है, ठीक है। तो I hope आपको ये बेसिक कॉन्सेप्ट समझ में आ गया। सूर्य इन लियो, अब आप समझिए कि लोग बोलते हैं कि सूर्य लियो के अंदर बहुत अच्छा है, बट जब सूर्य लियो के अंदर बैठकर पंचम भाव के अंदर ही आकर बैठ जाए तो ये चाइल्ड बर्थ में आपको प्रॉब्लम देता है, आपके बच्चे आपसे दूर जाते हैं। एक कॉन्सेप्ट कभी नहीं भूलना है कि जो भावनाश की जो बात होती है, मैं यहां पर भावनाश नहीं कहना चाहता हूं, बट देखिए सूर्य जब भी पंचम भाव के अंदर आकर बैठेगा ना, प्रोजेनी के अंदर प्रॉब्लम देगा आपको, ठीक है। तो आपको या तो आईवीएफ के लिए जाना पड़ सकता है या फिर ऐसी चीजों के लिए। लड़कियों के केस में आप देखेंगे पीसीओडी, पीसीओएस का भी केस दिखता है, सूर्य पंचम, सूर्य अष्टम, सूर्य छठा, सूर्य लगन, सूर्य बारहवां, ये लड़कियों के अंदर भी प्रॉब्लम दे सकता है। Coming back to the point, सूर्य अगर आपका लियो के अंदर होता है तो आप अथॉरिटेटिव हो। अब आप ऐसा ही कुछ ना कुछ काम करने की कोशिश करोगे जिसके अंदर आपकी अथॉरिटी होगी। अगर आपको कहीं ना कहीं से, अगर आपके सिर पर, सिर के ऊपर आकर कोई बैठ रहा है, कोई आपको बहुत ज़्यादा तो अकड़ बताने की कोशिश कर रहा है, आपसे हो नहीं पाएगा। आप इनसे एक ही सवाल पूछो कि मुझे इनका सबसे बड़ा दुख क्या है। अगर ये लोग जॉब कर रहे हैं तो बोलेंगे कि मुझे छोटी मोटी मेरे से सिर्फ जॉब छुड़वा दो, मुझे छोटा मोटा बिजनेस करवा दो। ये लोग खुशी उसके अंदर रहते हैं, ये लोग खुशी अंदर रहते हैं, इनको जॉब करना बिल्कुल नहीं पसंद होता। बट सूर्य जब भी, भी आपको लियो के अंदर देखने मिलेगा, और अगर और अगर कुंडली के अंदर अगर शनि अच्छे स्थिति के अंदर नहीं बैठे हुए हैं तो इनको कभी ना कभी जॉब करनी पड़ती है और जॉब के बाद में आगे जाकर ये अपना बिजनेस करते हैं। या फिर ये ऐसी कोई जॉब के अंदर हो सकते हैं जहां पर ये मालिक भी है। जैसे कि आपने देखा होगा बहुत सारे लोग डिलीवरों का काम करते हैं यहाँ पर फॉरेन कंट्रीज में, बहुत सारे लोग होते हैं कि जो फ्रीलांसिंग का काम करते हैं but at the same time किसी कंपनी से जुड़कर भी काम करते हैं, फ्रीलांसर्स फॉर डिफरेंट कंपनीज। तो यहाँ पर आप देखिए it is kind of a job कि उन्होंने जो प्रोडक्ट डिलीवर किया हुआ है वही प्रोडक्ट वो आगे बेच रहे हैं दूसरी कंपनीज, बट अगेन इंडिपेंडेंस आपको देखने मिलेगा ही मिलेगा इनके अंदर, ठीक है। अब आप समझिए कि इंपॉर्टेंट यहाँ पर क्या है कि आपका कर्म आप अपने तरीके से करें, ये आपके लिए बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है। अगर आपके सिर पर आकर कोई बैठने की कोशिश करेगा, कोई हावी होने की कोशिश करेगा, आपको प्रॉब्लम देखने मिलेगा। ये गवर्नमेंट जॉब के लिए बहुत अच्छा कॉम्बिनेशन बनाता है। अगर यहाँ पर सूर्य लगन के अंदर आ जाए, सूर्य अगर यहाँ पर पंच दशम के अंदर आ जाए, ग्यारहवें भाव के अंदर आ जाए, तीसरे भाव के अंदर आ जाए, this creates one of the most powerful yoga. ऐसे लोगों के अंदर कर्म करने की जो शक्ति होगी वो बहुत ज्यादा होगी। एक इंसान अगर 10 घंटे काम कर सकता है तो ये वही काम कर सकेंगे 9 से 8 घंटे के अंदर। और जहां पर आप देखेंगे कि सूर्य का प्रभाव अपने आप का वर्चस्व बताते हुए, आपने देखा होगा सूर्य लियो का क्या है। आपने कुछ रैपर्स को सुना होगा बोलते हुए कि वो हमेशा अपना नाम बीच बीच में लेते हैं, जैसे कि गोट, अगर आपने गाना सुना हुआ है GOAT, if you might have heard this song GOAT, जो दिलजीत दोसांझ का गाना है जिसके अंदर करण औजला ने अपना नाम भी लिया हुआ है। तो आप देखिए कि जो अपने आप का वर्चस्व अपने हर काम के थ्रू बताने की कोशिश करते हैं वो सूर्य आपको लियो, एरीज के अंदर या फिर स्कॉर्पियो के अंदर देखने मिलेंगे प्रोमिनेंटली, ठीक है। अब आप समझिए कि जो सूर्य पंचम का होगा ना, ये आपको कहीं ना कहीं बच्चों से दूर करेगा, बच्चों से कुछ ना कुछ आपको प्रॉब्लम देगा। अब हो सकता है कि आपके बच्चे फॉरेन कंट्री के अंदर चले जाएं आपसे दूर पढ़ा पढ़ाई करने के लिए, आप अपने बच्चों से किसी ना किसी वजह से अलग हो जाएं, बट कुछ ना कुछ आपको यहाँ पर प्रॉब्लम देखने मिलेगा ही मिलेगा। प्रोजेनी के अंदर भी ये प्रॉब्लम दे सकता है। अगर सूर्य आपका लियो के अंदर बैठा है तो आप समझो कि आप कुछ रॉयल लेकर आए हो, आप ऐसी कोई तो क्वालिटी लेकर आए हो जो किसी के पास नहीं होगी, and you know that you will feel that you have something different. आपको हमेशा मन के अंदर ये फीलिंग होगी दैट मैं भीड़ का हिस्सा नहीं हूँ, मैं भीड़ से अलग हूँ। ये सूर्य लियो का बताता है and it it gives good amount of fame. अगर यहाँ पर बुधादित्य योग बन जाए, बहुत बढ़िया फेम देता है ये जीवन के अंदर। समझना आपके लिए बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है कि अगर आप बहुत ज़्यादा अकड़ के अंदर रहोगे, प्राइड के अंदर रहोगे, क्योंकि सूर्य अपने राज दरबार में बैठा हुआ है, तो ये ओवर कॉन्फिडेंस के कारण आपको मात यही चीज़ दे देगी। इसको शनि देख ले तो फिर आप समझिए कि फिर ये बहुत बेटर हो जाता है कॉम्बिनेशन, क्योंकि यहाँ पर सूर्य को हम्बल करता है। One of the greatest rajyogas मैं आपको बताता हूँ पैसा कमाने के लिए। सूर्य अगर आपको लियो के अंदर मिल जाए, शनि अगर आपको एक्वेरियस के अंदर मिल जाए, बढ़िया पैसा कमाते हैं लोग, बढ़िया पैसा। जीवन के अंदर अप्स एंड डाउन्स आते हैं, बट अगर इनकी दशा अंतरदशा अच्छी चल जाए, शुक्र कुंडली में अच्छा बैठा है, बढ़िया पैसा कमाते हैं, क्योंकि इनको पता होता है कि इन्होंने नौकर का भी काम किया, एट द सेम टाइम इन्होंने मालिक का भी काम किया है, तो ये दोनों कर सकते हैं। ईगो प्रॉब्लम्स दे सकता है, मैरिज के अंदर भी ये प्रॉब्लम्स देता है। This gives problems in marriage. Okay, sun Leo के अंदर होगा, आंख बंद करके बोल दो मैरिज के अंदर कोई ना कोई प्रॉब्लम आएगा ही आएगा, ठीक है। Okay, now sun in Virgo. Now see this is a very very good combination. सूर्य अगर आपका वर्गो के अंदर बैठा है तो ये बहुत अच्छा कॉम्बिनेशन है, और इसके अंदर कुछ चीजें हैं जो कि खराब भी है। अब आप देखिए कि आपका जो कर्म बन जाएगा ना स्पेसिफिकली, वो लोगों से ऐसे काम करना लोगों के जो इम्पॉसिबल है। जैसे कि आपने देखा होगा कि मैंने फिर से एग्जाम्पल दिया था, मैं फिर से आपको एग्जाम्पल देता हूँ एक बार कि एक, एक क्लाइंट थे इंडिया के अंदर जो क्या करते थे ना, वो, वो नकली पासपोर्ट बनाते थे लोगों के, और मुझे बाद में पता चला कि वो ऐसे टाइप का है but you I knew that somewhere that something is wrong Rahu के साथ बैठे थे सूर्य। तो वो क्या करते थे, वो लोगों के रोग ऋण शत्रु लेना, लोगों का लॉन्ग टर्म रोग ऋण शत्रु लेना, लोगों के गलत पासपोर्ट बनाते थे और उनके पासपोर्ट के बेसिस पर लोग फॉरेन कंट्री के अंदर चले जाते थे। राइट मैंने एग्जाम्पल बताया भी था। तो आप देखेंगे this is the energy of Surya and Virgo किसी की इतनी बड़ी प्रॉब्लम ले लेना जो वो प्रॉब्लम से गुजर रहा है। ये बहुत बड़े बड़े वकील जो आप देखेंगे, जो जब कोर्ट के अंदर आते हैं तब आपको लगेगा कि जज भी उनसे घबरा जाता है। सूर्य आपको इसके अंदर देगा, लोगों के बड़े रोग ऋण शत्रु लेना। आप अगर ऐसे किसी भी सर्विस के अंदर है जहाँ पर आप लोगों का डायरेक्टली इंपैक्ट कर रहे हैं, लोगों पर उनके प्रॉब्लम्स लेने के लिए, आप बहुत अच्छा काम कर पाएँगे। कोई ये बिल्कुल भी जरूरी नहीं है। सूर्य छठे भाव के अंदर बैठता है, लोग कहते हैं कि बिजनेस नहीं कर सकते। No, you can do a business, but in later stages of life your business will be successful. You can be the right hand of the owner, but you can not be the owner in the early stages. I hope आपको ये बेसिक समझ में आ गया होगा। You can be the right hand of the owner but you can not be the owner. ये प्रॉब्लम देता है सूर्य वर्गों के अंदर कि आपको पोजीशन मिलने के लिए थोड़ी दिक्कत आती है, बट एक बार अगर आपको पोजीशन मिल गई तो आप समझिए कि आपका काम बनेगा। अब आप समझिए कि प्रॉब्लम कहाँ पर है। ये आपकी हेल्थ के अंदर प्रॉब्लम दे सकता है क्योंकि आप बहुत ज़्यादा वर्कोहॉलिक हो सकते हैं, क्योंकि इंसान को पता होता है कि मेरे अंदर पोटेंशियल बहुत ज़्यादा है बट मुझे यहाँ पर नेम फेम मिल नहीं पा रहा, तो ये मेहनत बहुत ज़्यादा करता है। यहाँ पर ऐसे इंसान को हमेशा बहुत ज़्यादा ऑर्गेनाइज्ड होना चाहिए, समय पर उठना चाहिए, समय पर सोना चाहिए, बड़ा इंपॉर्टेंट है इन लोगों के लिए। क्योंकि आप समझिए कि यहाँ पर ना, यहाँ पर ये लोग ना चालाकी से भी काम करते हैं, but at the same time schedule इनका सही नहीं होता। मर्क्यूरी जहाँ पर भी आएगा वहाँ पर स्केड्यूल में दिक्कत होगी। जो लोग पाँच मिनट लेट होते हैं, जो लोग, जिन लोगों का बार बार आप देखेंगे कि माइक खराब हो जाना, फोन से, उनका मर्क्यूरी आपको अफ्लिक्टेड देखने मिलेगा। मंगल की राशि में या फिर सूर्य के साथ कहीं ना कहीं अफ्लिक्टेड देखने मिलेगा। क्यों अफ्लिक्टेड देखने मिलेगा आप समझिए, क्योंकि मर्क्यूरी की एनर्जी जो होती है वो बच्चे की एनर्जी है, वो अफ्लिक्शन वाली एनर्जी है। तो आप देखेंगे जब सूर्य आपके वर्गों के अंदर आकर बैठ जाएँगे ना, तब आप देखेंगे कि ये लोगों को छोटी मोटी दिक्कतों से लड़ना पड़ सकता है, बट एट द एंड ये बड़े बड़े प्रॉब्लम्स को सॉल्व करते हैं जाकर। ठीक है, तो डिसिप्लिन यहाँ पर होना बहुत ज़्यादा जरूरी है। जितना डिसिप्लिन हो जाएँगे उतना बुध बेटर हो जाएगा, बुध बेटर हो जाएगा, जीवन में काफ़ी कुछ बेटर हो जाएगा। Sun in Libra, now it is a very special position. ये आपको दुनिया का सबसे बड़ा इंसान बना सकती है, एट द सेम टाइम ये आपको दुनिया का सबसे दुखी इंसान बना सकती है, क्योंकि यहाँ पर देखिए this this represents extreme karma. जब भी कोई प्लैनेट डेबिलिटेशन के अंदर आ जाता है, जो, जो नीच भंग जिसको हम राजयोग बोलते हैं, जो, जो भी प्लैनेट विपरीत राजयोग के अंदर आ जाता है, आप समझिए कि वो प्लैनेट से रिलेटेड डेट बहुत ज़्यादा है। लड़ना अब इतना पड़ेगा कि लड़कर ही वो नाम हासिल हो पाएगा। सूर्य अगर आपका लिब्रा के अंदर बैठा है तो आप समझिए आपको जीवन के अंदर एक्सट्रीम हार्डवर्क लिखा हुआ है, क्योंकि यहाँ पर शनि, सू देखिए यहाँ पर एक इमेजिन करिए एक चीज़ कि शनिदेव यहाँ पर किंग है। शनिदेव एक, एक, एक बहुत बड़ी कोई तो एक ग्रोसरी चेन को ओन करते हैं और इसके अंदर जो एम्प्लॉय काम करता है वो है सूर्य देवता। अब आप समझिए कि शनिदेव जो है यहाँ पर उनको पता नहीं है कि मेरे को किस तरीके से का, काम करना है, किस तरीके से कर्म करना है, बस वो मेहनत करना जानते हैं। पर यहाँ पर जो सूर्य लिब्रा के अंदर बैठा हुआ है ना, उसको टेक्निकलिटीज पता है, उसको पता है कि मैं ये सॉफ्टवेयर मेरे को ये एक कंप्यूटर के अंदर डालना है और ये सॉफ्टवेयर अगर डालूंगा तो जब प्रोडक्ट्स की स्कैनिंग करने को आएगा सुपरमार्केट के अंदर तो फास्ट इससे स्कैनिंग होगी। आप देखेंगे जो लोग प्रोडक्ट का मैनेजमेंट सही तरीके से जानते हैं, जो प्रॉब्लम सॉल्व करते हैं किंग की, दीज आर द पीपल. इसीलिए आप देखेंगे कि ये लोग या तो लेटर स्टेजेस ऑफ लाइफ के अंदर जाकर किंग बनते हैं, या तो फिर ये लोग एक प्रॉब्लम सॉल्वर की तरह काम करते हैं बट फॉर द किंग. जैसे कि आप देखेंगे कि जो सूर्य वर्गों के अंदर होता है, these people have this possibility of becoming boss earlier also. वो लोग 30 साल पे 32 साल पे बॉस बन सकते हैं, बट अगर सूर्य लिब्रा के अंदर हुआ तो लेटर स्टेजेस ऑफ लाइफ जाकर बॉस बनते हैं ऐसे लोग। आप देखिए कि इनके जीवन के अंदर आपको प्रॉब्लम देखने मिलता है कहीं ना कहीं, बॉसेस के साथ कोई ना कोई कॉन्फ्लिक्ट देखने मिलेगा, बॉस रिस्पेक्ट नहीं कर रहे, सोसाइटी रिस्पेक्ट नहीं कर रही, फादर जो है इनके नाम पर इनकी प्रॉपर्टी नहीं कर रही, ये सब आपको देखने मिलेगा। बट अगर यही शुक्र अगर बली हुआ है शुक्र, तो ये लोग क्या करते हैं, फेम लेने की कोशिश करते हैं थ्रू शुक्र, through their talent, through their, through their capabilities. अब देखिए सूर्य क्या होता है, अटमोस्ट निर्वाणा को रिप्रेजेंट करता है सूर्य। जब मीरा आँखें बंद करके जब भजन करेगी कृष्ण के, वो जो चीजें हैं वो उतने हाई लेवल है, वो वो ट्वेल्थ हाउस है। सूर्य देखिए बारहवें भाव के अंदर जाकर एग्जॉल्ट होता है, और जो सूर्य, जो शुक्र जो है बारहवें भाव के अंदर जाकर एग्जॉल्ट होता है, सूर्य जो है वो बारहवें भाव के अंदर जब मरण कारक स्थान के अंदर आ जाते हैं, क्योंकि सूर्य कॉन्शियसली काम कर रहे हैं आपकी प्रॉब्लम्स को लेने के लिए यहाँ पर, राइट। तो इसके अंदर अगर शुक्र अगर बहुत पॉजिटिवली अगर बैठा हो तो आप देखेंगे कि ऐसे लोग आर्ट से फेमस होंगे, ऐसे लोग अपने पेंटिंग्स के थ्रू फेमस होंगे, ऐसे लोग अपने सुंदरता के थ्रू फेमस होंगे। These people are very beautiful. Surya अगर आपका लिब्रा के अंदर बैठा हुआ है तो आप मेकअप करके या फिर आप किसी भी तरीके से बहुत ब्यूटीफुल दिख सकते हैं। This can be the most attractive person in the room because this is the combination of Surya and Shukra. आप समझिए कि दोनों रॉयल प्लैनेट्स, दोनों के दोनों रॉयल प्लैनेट्स आपके साथ आ चुके हैं, ठीक है। तो ये दोनों तरीके से काम करता है। अब आप समझिए इसके अंदर खराब क्या है। इसके अंदर खराब यह है कि आपका कर्म हमेशा ऐसा कुछ ना कुछ इन्वॉल्व करेगा जो सामने वाले को कहीं ना कहीं हर्ट करने वाला है। क्योंकि समझिए सूर्य यहां पर अपने फाइनेस्ट फॉर्म के अंदर नहीं बैठा हुआ है। Surya here is not in its finest form. आपका कर्म कुछ ना कुछ एग्रेशन रिप्रेजेंट करेगा, आपका कर्म किसी ना किसी को कुछ ना कुछ खराब लगेगा। इसीलिए जब भी जब सूर्य लिब्रा के अंदर होता है ना, तब मैं बोलता हूं अपना कर्म किए जाओ और जितना खराब कर सकते हो उतना खराब कम करो, या फिर लोगों को कम हर्ट करो, क्योंकि आपसे लोग बहुत जल्दी हर्ट हो जाएंगे। अब आप समझिए विराट कोहली की अगर आप बात करो तो मैच के अंदर वो खेलते हैं, कोई ना कोई सामने हारता है, दुख होता है, वो एग्रेसिव भी बहुत ज्यादा है, राइट। शाहरुख खान के भी केस में देखेंगे लोग जल रहे होंगे बट कोई कुछ बोल नहीं पा रहा, बट आप देखिए इंसान पूरे टाइम स्ट्रेस में रहता है, बहुत हसल करना पड़ता है, शनिदेव पूरा हसल करवाते हैं क्योंकि यहाँ पर। अब आप देखिए कि आपने समय रैना की अगर आप कुंडली देखेंगे आपको सूर्य डेबिलिटेड देखने मिलेगा। तो आप देखिए वो कर क्या रहा है, वो फेमस तो हो रहा है बट वो सामने वाले के सूर्य को खराब कर रहा है। He is dis see it is in a fun way, dark humour कर रहे हैं, but at the same time किसी ना किसी को तो खराब लग रहा है ना। किसी को भी रोस्ट अच्छा नहीं लगता, जैसे कुशा कपिला का जो उन्होंने रोस्ट किया था, रोस्ट किसी को उसको पसंद थोड़ी आया था, बट फिर भी समय रैना की कुंडली के अंदर आप देखेंगे सूर्य डेबिलिटेड बैठा हुआ है, तो दूसरों का, दूसरों की डिसरिस्पेक्ट करना वो आप देखने मिलेंगे। अभी आप देखिए कि आप डिस ट्रैक अगर आपने दिमाग के अंदर लेकर आए कि इंडियन अगर हिप हॉप की अगर बात करें तो जो डिस ट्रैक लिखता है, अभी आज सबसे टॉप पर कौन है जो डिस ट्रैक है? डिस ट्रैक जो है सबसे टॉप पर कौन है, सच में बताइए। He is one of the highest subscribers he has D H H के अंदर, हिप हॉप के अंदर, बताइए आप।
सो आई एग्जैक्टली एमीवे बनता है जिसको हम बोलते हैं। सूर्य कहाँ पर बैठा हुआ है? डेबिलिटेड कंडीशन के अंदर सूर्य बैठा हुआ है। सूर्य डेबिलिटेड कंडीशन के अंदर बैठा हुआ है बिकॉज़ आप समझो व्यूज़ के हिसाब से, बाकी सब चीज़ों के हिसाब से कि लोगों को डिच करना, लोगों के बारे में खराब बोलकर कुछ ना कुछ गेन करना, सूर्य की डेबिलिटेशन की एनर्जी वो भी है, फ़िल्म इंडस्ट्री की एनर्जी भी वही है। आप देखिए आए दिन लोगों को एक दूसरे के साथ, एक दूसरे के सामने कुछ ना कुछ खराब बोलते हैं तब जाकर फेम मिल पाता है। तो आपके फेम का रीजन किसी का आपका जो फेम होगा उसका रीजन किसी का डाउनफॉल होगा, आपका आगे बढ़ना किसी का किसी का डाउनफॉल होगा तभी आप आगे बढ़ पाएँगे। सूर्य कैप्रिकॉर्न, सूर्य जब सॉरी लिब्रा के अंदर होंगे, आप देखेंगे कि कोई बहुत बड़े पोजीशन के ऊपर जॉब छोड़ गया और फिर आपको वो जॉब मिल गई। आप ये भी पोजीशन सूर्य जब लिब्रा के अंदर होगा आप देखेंगे, सूर्य जब अष्टम के अंदर होगा तभी भी आप सेम चीजें देखेंगे, ठीक है। तो आई होप आपको बेसिक समझ में आ गया होगा। आपके लिए बहुत इंपॉर्टेंट है लोगों के साथ रिलेशनशिप मैनेज करना, ईगो नहीं लाना, रिलेशनशिप के अंदर ये समझना कि you know कि मैं ही सब कुछ हूं क्योंकि लोग मुझे इस तरीके से देख रहे हैं, क्योंकि घमंड देता है। आप समझिए सूर्य उच्च के अंदर इतना घमंड नहीं होता जितना सूर्य लिब्रा वाले के अंदर होता है, ठीक है। अब आप समझिए कि आपकी जो वाइफ आएगी ना, आपको उसके साथ दिक्कत देखने मिलेगी ही मिलेगी, अनलेस एंड अनटिल शुक्र वहाँ पर आकर बैठ जाए, शुक्र वहाँ पर आकर बैठ जाए, जुपिटर इसको एस्पेक्ट कर ले तो बात अलग है, तो धीरे धीरे करके रिलेशनशिप अच्छा होगा, नहीं तो रिलेशनशिप के अंदर दिक्कत देखने मिलेगी, ईगो इश्यूज आएंगे ही आएंगे आपको। आप लिख कर लीजिए, रेमेडी करना यहाँ पर जरूरी है, ठीक है, इसको ठंडा करना जरूरी है। Coming back to now the point, Surya in the अष्टम भावा, सन अष्टम भाव के अंदर होगा, मतलब आप समझिए कि कुछ ना कुछ आपको लेगेसी से आने वाला है। देयर इज समथिंग, आपके सडन गेन्स यहाँ पर होने वाले हैं। सूर्य अष्टम भाव के अंदर सडन गेन्स को बताता है, आपका कुछ ना कुछ ऑकल्ट के साथ रिलेशनशिप यहाँ पर होगा ही होगा। आपका ऑकल्ट के साथ कुछ ना कुछ यहाँ पर रिलेशनशिप आपको देखने मिलेगा ही मिलेगा। आप किसी भी तरीके से एस्ट्रोलॉजी के अंदर इंटरेस्टेड हो सकते हैं, रेकी के अंदर हो सकते हैं, प्राणिक हीलिंग के अंदर हो सकते हैं, किसी भी तरीके से हो सकते हैं। ऑकल्ट से आपका कनेक्शन देखने मिलेगा। आप लोगों की ऐसी प्रॉब्लम्स लेने के लिए आए हैं इस दुनिया के अंदर जो किसी के डेथ से रिलेटेड है। तो आप देखिए बहुत अच्छे हीलर्स होना, just like sixth house. Sixth house is more about this world, you know कि कोर्ट केस के अंदर कोई फंस गया कि इससे इंसान मर नहीं रहा, बट अष्टम भाव के अंदर ऐसी चीजें होंगी जिससे जिससे इंसान की यू नो खराब हो सकता है इंसान के अंदर, या फिर आप मास पब्लिक को कहीं ना कहीं आप कनेक्टेड होंगे। अष्टम भाव जब सूर्य होता है ये बहुत बढ़िया फेम देता है इंसान को। आप ऐसे लोग आप देखेंगे कि अगर सूर्य यहाँ पर उच्च का हो जाए, यहाँ पर अगर सूर्य स्व राशि का बैठा हो, तो ऐसे लोग, ऐसे लोग जो भी कर्म करते हैं इसके अंदर मल्टीपल लोग इन्वॉल्व होते हैं। जैसे कि बहुत अच्छे टीचर्स हो सकते हैं, मल्टीपल लोगों को सिखाना, अमेजॉन के अंदर काम करना, जो एफबीए प्रोडक्ट्स का काम होता है कि मल्टीपल लोगों के पास इनके प्रोडक्ट्स जाना, जहां पर मल्टीपल लोग इन्वॉल्व होंगे, वो चीज़ें आपको देखने मिलेंगी। आप देखिए यहाँ पर फादर से रिलेटेड कोई ना कोई दिक्कत होती है जिसकी वजह से ये लोग ट्रांसफॉर्म होते हैं। अष्टम भाव आपके ट्रांसफॉर्मेशन का होता है, your father is the reason for your transformation. अगर यही सूर्य अगर शनि के प्रभाव के अंदर आकर बैठा है, या फिर केतु के नक्षत्र के अंदर आकर बैठ जाए, राहु के नक्षत्र के अंदर आकर बैठ जाए, या फिर मैलेफिक एस्पेक्ट हो जाए, तो फादर पैसा नहीं कमा पाते, इसीलिए बच्चा पैसा कमाता है। और ये सूर्य जितना अच्छा कंडीशन के अंदर होगा उतना ही बच्चा पैसा कमा जाएगा। बट फादर के रिलेटेड कुछ ना कुछ आपको खराब सिचुएशन देखने मिलेगी, या तो फादर को कोई तो बड़ा लॉस हो गया इसके बच्चे के पैदा होने के बाद, या तो फादर का बिजनेस ही नहीं चल पाया, फादर को कोई रिस्पेक्ट नहीं कर पा रहा है, ये सारी चीजें आपको देखने मिलेंगी। तो आपको ही ये चीज करनी है। अब आप देखिए कि सूर्य जब अष्टम के अंदर होता है बहुत अच्छे तांत्रिक बनते हैं ऐसे लोग, बहुत अच्छा मंत्र का इनको नॉलेज होता है, बहुत अच्छे तरीके से you'll see you'll see this this quality of you know this quality of getting people out of disorders, major disorders, कि किसी का पचास लाख का नुकसान हो गया और अगर सूर्य अगर किसी का अष्टम भाव के अंदर है, वो ताकत रहेगा कि मैं इसको पचास लाख के नुकसान से कैसे भी करके बाहर लेकर आ, आ सकूँ। तो सूर्य जब अष्टम भाव के अंदर होता है, सबसे अच्छी रेमेडी ही आपके लिए ये होती है कि आप किसी को बड़े प्रॉब्लम से बाहर निकलने का जीवन के अंदर अगर मौका मिले तो कभी नहीं छोड़ना। जैसे कि किसी की सर्जरी के लिए पे कर दो। आप समझो कि सूर्य अगर आपका अष्टम के अंदर है ना, तो अगर ये अच्छे सिचुएशन के अंदर है, तो मोटा आप पैसा कमाओगे, आप बड़ा बड़ा पैसा कमाओगे, आपको कहीं ना कहीं से पैसा आएगा। आप समझो कि अगर आपकी आपकी अगर एक है, एक, you know, एक हैसियत है, अगर आप किसी की सर्जरी करवा सको या किसी को बड़े प्रॉब्लम से बाहर निकाल सको, जरूर आपको करना चाहिए। ये सूर्य आपको सोने जैसा रिजल्ट देगा। It will give you results like gold, gold. Okay, अब सूर्य जब देखिए, जब भी स्कॉर्पियो के अंदर आपको देखने मिलेगा, स्कॉर्पियो के सूर्य के बारे में हम बात करें, ये लोग बड़े ही सीक्रेटिव होते हैं, बड़े ही सीक्रेटिव होते हैं, लोग इनको गलत तरीके से देखते हैं, बहुत ज्यादा पैशनेट होते हैं। इन लोगों को लव के अंदर पैशन चाहिए होता है। दे विल बी लाइक के, के भले ही दो चार दिन किसी से बात नहीं कर रहे, बट जब भी मिलेंगे बड़े ही पैशन के साथ मिलेंगे। दे पैशनेट लवर्स जो होते हैं वो आप देखेंगे सूर्य उनका आपको, अ, स्कॉर्पियो के अंदर आकर देखेंगे, very secretive and at the same time आप देखेंगे कि जितना ही सीक्रेटिव रहे अपने प्रोफेशन के बारे में उतना ही अच्छा है। इनको लोगों को बताना नहीं है, अगर ये कहीं दान पुण्य धर्म कर रहे हैं सीक्रेटिव करते रहिए। वो जो प्रकाश है उसको सीक्रेटिव रखिए, क्योंकि वो प्रकाश आपकी उन्नति के लिए जाकर फिर कहीं ना कहीं जागृत होगा। ठीक है। सो Surya in the, in the Scorpio is not a very bad position. हाँ, ये आपके मैरिज में प्रॉब्लम्स क्रिएट कर सकती है लाइफ में, मैरिज लाइफ में, मैरिज लाइफ में this can create problems. Okay, Surya अष्टम भाव के अंदर भी, सूर्य स्कॉर्पियो के अंदर भी। आप समझो कि आपका जो पार्टनर होता है ना, उसके साथ आपको सब कुछ शेयर करना पड़ता है। इसीलिए जब सूर्य अष्टम के अंदर आता है तो पा-, सामने वाले की दिक्कत होती है कि या तो ये मेरे साथ शेयर नहीं कर रहे, या तो ये कुछ ना किसी सीक्रेटिव है, अफेयर चल रहा है, ऐसा कुछ चल रहा है, ऐसा कुछ आप देख पाएँगे। दूसरा आप देखेंगे कि अगर इसके अंदर राहु खराब हो गया और शुक्र खराब हो गया ना, तो this is hundred percent shows that work place पे कोई ना कोई एक्स्ट्रा मैरिटल अफेयर आपका चल, चल सकता है। So this is a good combination as well as a bad combination. दुनिया को आपके बारे में जितना कम पता हो उतना बेहतर है। साइलेंटली काम करिए, फेम-, फेमस आप वैसे भी हो जाएँगे। Sun in the ninth Sagittarius. अब आप समझिए कि यहाँ पर सूर्य जब सैजिटेरियस के अंदर होता है ना, लोग बोलते हैं कि ये बहुत अच्छा है, बट ये आपके फादर को प्रॉब्लम देता है। सैजिटेरियस के अंदर जो सबसे बली नक्षत्र है, वन ऑफ द मोस्ट बली नक्षत्र इज मूल नक्षत्र। आप समझिए आपके फादर ने कहीं ना कहीं बहुत बेसिक से शुरू किया होगा और फिर आपके फादर को कहीं ना कहीं फिर प्रॉब्लम आया होगा, फिर फादर राइज हुए, फिर प्रॉब्लम आया, कुछ ना कुछ आपको देखने मिलेगा यहाँ पर। सूर्य अगर किसी का भी अगर बैठा हुआ है सैजिटेरियस के अंदर, आप देखेंगे फादर को ये प्रॉब्लम देगा कहीं ना कहीं। एट द सेम टाइम आप देखेंगे कि आपका काम क्या है, आपका काम है हर चीज ईमानदारी से करना, हर चीज धर्म से करना। ये वही लोग होंगे कि जो आधी रोटी खाएँगे तो भी अपनी खाएँगे और अगर रोटी नहीं होगी तो नहीं खाएँगे। इनको इसी तरीके से जीवन के अंदर चलना चाहिए। जितना एथिकली चलने की कोशिश करोगे उतना जीवन के अंदर राइज पाओगे। अगर इस सूर्य को, अगर इस सूर्य को जुपिटर अगर प्रोमिनेंटली देख ले इसके अंदर, तो ये one of the best yoga बन जाता है, क्योंकि अब आप सूर्य की तरह तो कर्म कर रहे हो, आपका पेंडिंग कर्म आप जुपिटर से रिलेट हो चुका है। अभी जुपिटर अगर एरीज के अंदर आकर बैठ जाए तो देख लेगा इसको। तो ऐसे कॉम्बिनेशन जब आप देख रहे हो कि जुपिटर एक ऐसे साइन के अंदर है जहाँ पर सूर्य एग्जॉल्ट होते हैं, मतलब सूर्य की एग्जॉल्टेशन की एनर्जी को जुपिटर पजेस कर रहे हैं, और फिर जुपिटर इस, अ, एग्जॉल्टेड जहाँ पर सन होते हैं वहाँ से इस, अ, सन को देख भी अगर ले तो ये कर्मा के अंदर बहुत अच्छा कुछ क्रिएट करता है। सूर्य अगर यहाँ पर सैजिटेरियस के अंदर सूर्य के साथ आकर बैठ जाए, जुपिटर अगर सूर्य, one of the best karmas, ऐसे लोगों के कर्म इतने हाई लेवल के होते हैं, ये हाई लेवल की गवर्नमेंट जॉब को बताता है, ये हाई लेवल के पॉलिटिशियंस को बता सकता है, ये समाज जो क्रांति लाते हैं समाज को उसके अंदर बता सकता है। जिन लोगों के पास बहुत सारे लोग एडवाइजरी लेने आ रहे हैं उनका सूर्य जब आपका सैजिटेरियस के अंदर आप बहुत अच्छे एडवाइजर्स हो सकते हैं। जीवन के अंदर जब भी, भी ऐसे लगे कि मैं बहुत ज्यादा स्टकअप फील कर रहा हूं, तुरंत माउंटेन्स की तरफ चले जाइए। जुपिटर सैजिटेरियस के अंदर आपको माउंटेन का बहुत ज्यादा इंटरेस्ट होगा, आपको माउंटेन का बहुत ज्यादा इंटरेस्ट होगा, आपको हमेशा प्रभु श्री राम की या फिर आप कोणार्क टेम्पल, जो भी देवी देवता किसी की राजा की लीनिएज को रिप्रेजेंट करते हैं, आप उनको पूजिए, जीवन के अंदर अच्छा रिजल्ट मिलेगा। फादर की रिस्पॉन्सिबिलिटी जो फुलफिल नहीं हुई है आपको वो रिस्पॉन्सिबिलिटी लेनी ही पड़ेगी, धर्म से आपको चलना पड़ेगा। अगर ये सूर्य अफ्लिक्ट हो जाता है, यहाँ पर अगर राहु के साथ आकर बैठ जाता है या फिर यहाँ पर अगर खराब कंडीशन बनती है, तो ये वही लोग होते हैं जो अपने धर्म की बुराई करते हैं और अपने धर्म का परिवर्तन करते हैं, ठीक है। तो बहुत इंपॉर्टेंट है कि यहाँ पर आप लीनिएज के अंदर चलें। एंड ऐसे ये वही लोग होते हैं, सूर्य जिनका सैजिटेरियस के अंदर होगा ना, ये वो गे लोगों से या फिर लेस्बियन लोगों से जिनको दिक्कत होगी। जीवन के अंदर ये एडवेंचर्स को ऑफकोर्स रिप्रेजेंट करता है, ये फॉरेन ट्रैवल को भी रिप्रेजेंट करता है। This all, this is also one of the best combination for going to US. आप समझिए नवम भाव, जो भी लोगों को यूएस ट्रैवल करना पसंद है, यूएस जाकर जिनको सेटल होना है, अगर कोई डायरेक्शन बता रही है और उसके अंदर सूर्य अगर सैजिटेरियस के अंदर आकर बैठ जाए तो आपको समझ जाना चाहिए कि ये यूएस जाकर इसको, इसको सफलता मिलेगी, क्योंकि सूर्य यू, जो यूएस को रिप्रेजेंट करता है वही जाकर वहां पर बैठा है, तो वहां पर जाकर सुकून, वहां पर जाकर स्टेबिलिटी को भी बताता है, ठीक है। सो दे मल्टीपल चार्ट्स के अंदर ये काम करता है, बट मोटा मोटा आपको धर्म से चलना है, जितना डोनेशंस करोगे उतना बेहतर होगा। Now sun in Capricorn, now just try to understand this one thing कि ये एक अच्छा कॉम्बिनेशन है भी और ये एक अच्छा कॉम्बिनेशन नहीं भी है। सूर्य दशम भाव के अंदर अच्छा है, बट सूर्य दशम राशि के अंदर आप समझिए कि यहाँ पर आपके ऊपर प्रेशर होगा, आपके ऊपर दबाव होगा, आपके बिना काम नहीं चल पाएगा, आपके बिना यहाँ पर काम नहीं चल पाएगा। आप ऐसे किसी कर्म के अंदर होंगे जहां पर आपकी जरूरत होगी। अगर आप एक दिन की भी छुट्टी ले लोगे तो फिर लोग आपके सिर पर आकर बैठेंगे कि, कि आपका ये कर्म क्यों नहीं हुआ। आपके ऊपर कुछ ऐसा कर्म होगा जो सिर्फ आप कर सकते हो, चाहे फिर आप एक छोटी सी बैंक की जॉब में भी क्यों ना हो। आप देखोगे कि आपको जीवन के अंदर आपके ऊपर ज्यादा भार आएगा। मतलब ये ऐसे लोग होते हैं जो ये खाली भी बैठे हो ना तो लोग इनको आकर कुछ ना कुछ काम, काम पकड़ा जाएंगे। अगर सूर्य आपका कैप्रिकॉन के अंदर बैठा है, आप खाली बैठे हो, आपकी मदर आपको बोल देगी कि जाकर पानी की बोतलें भर ले, इतना ही बोल देंगे, क्योंकि वो चाहती है, आप समझो आप, आप किस वजह से जाने जा रहे हो, आपका बेसिक डेट क्या है, आपका बेसिक डेट ही कर्म करना है, तो आपके आसपास के लोग आपको सिर्फ और सिर्फ कर्म बताएंगे। अब अगर ये सूर्य बली होकर बैठा है ना तो ये धीरे धीरे करके सिचुएशन ऊपर लेकर जाता है और फिर ये इंसान कंट्रोल करता है लोगों के कर्म। तो पहले शनि से फाइट करता है यहाँ पर सूर्य और फिर जाकर ये ऊपर का अच्छा काम करेगा। अब आप समझिए कि सूर्य जब भी कैप्रिकॉन के अंदर होगा, अगर शनि अगर खराब हो जाए तो आप देखेंगे कि ऐसे लोगों के अंदर ईगो बहुत ज्यादा होगा। लोग बोलेंगे कि ये अपने कर्म में अच्छा है इसीलिए ये ईगो दिखाने की कोशिश कर रहा है। सूर्य अगर डेबिलिटेशन, अगर शुक्र, सॉरी, शनि अगर डेबिलिटेड कंडीशन के अंदर आ जाए, शनि अगर आपके आकर लीब्रा के अंदर भी बैठ जाए, शनि अगर आपके आकर लीब्रा के अंदर आकर बैठ जाए और अगर शुक्र यहाँ पर खराब हो जाए तो थ्री वे के अंदर भी at the end of the day जाकर खराब काम करेगा। तो शुक्र का और सूर्य, शुक्र का और शनि का दोनों का अच्छा होना यहाँ पर जरूरी है। अब आप समझिए कि अगर आपका सूर्य कैप्रिकॉन के अंदर आकर बैठा है तो आपके लिए जॉब करना बहुत ज़्यादा डिफिकल्ट होगा। आपको अगर कोई भी ऑर्डर देगा आपको बिल्कुल भी पसंद नहीं आएगा, आपको ऐसे लगेगा कि किसी ने मेरा गला घोट दिया है, क्योंकि आप समझिए कि जो शनि की जो एनर्जी है वो बार बार इस सूर्य को डोमिनेट करने की कोशिश करेगी। अगर शनि यहाँ पर अच्छे बैठे हैं तो फिर आप जॉब ही नहीं करेंगे, आप डायरेक्टली बिजनेस के अंदर एंटर करेंगे। There are many people who never do the job but direct business के अंदर एंटर करते हैं, आपको ये सिचुएशन देखने मिलेगी। अब आप देखिए कि आपका एंड ऑफ द डे आपका गोल क्या है। एंड ऑफ द डे आपका गोल ये है कि आप बिजनेस करो, आप जॉब नहीं कर सकते। अगर आप जीवन के अंदर कोई भी जॉब कर रहे हो, साइड बाय साइड अपना एक छोटा सा कुछ भी छोटा मोटा शुरू करो, वहीं से आपको सेटिस्फैक्शन आएगा, क्योंकि आपका सोल कर्म जो है वो अपने, अपने जो वर्क प्लेस है वहां पर सूर्य बनना है। तो वहां पर शनि और सूर्य की लड़ाई शुरू है और जब आप सूर्य को बल देने लग जाएंगे ना, यहाँ पर आप जीवन के अंदर सुखी हो जाएंगे। मैरिड लाइफ के अंदर ये प्रॉब्लम दे सकता है। सन अगर कैप्रिकॉन के अंदर बैठा है तो ये इसकी वाइफ की कंप्लेन होती है कि आप जो ऑफिस का काम है, ऑफिस की जो बुराइयां हैं वो घर के अंदर लेकर आते हो और जो घर की जो, जो चिड़चिड़ है वो आप ऑफिस के अंदर लेकर जाते हो। तो ये लोग कभी-कभी डिफ्रेंशिएट नहीं कर पाते कि घर क्या है ऑफिस क्या है। घर के अंदर बहुत काम कर रहे हैं ऑफिस का, ऑफिस के अंदर भी ऑफिस का काम कर रहे हैं। बहुत ज़्यादा वर्कहोलिक होना इनके लिए खराब हो सकता है फैमिली लाइफ के अंदर। Otherwise these people are change creators, जो समाज के अंदर चेंज लाने की कोशिश कर रहे हैं, जो मैन्युफैक्चरिंग के अंदर काम कर सकते हैं, गवर्नमेंट जॉब के अंदर काम सकते हैं, ये सारी चीज़ें आप देखेंगे, ठीक है। अब आप देखिए किसी ने कहा कि सूर्य इन एट्थ हाउस कैप्रिकॉन। अब आप समझिए कि अष्टम भाव के अंदर आपको कार्य करना है एक सूर्य की तरह, मतलब आपको एक टॉप नॉच का एस्ट्रोलॉजर बनना है या फिर एक टॉप नॉच का ऐसा कुछ बनना है जहां पर आप मोनोपोली क्रिएट कर पाओ, and that is how it is going to work for you. Now sun in Aquarius, now this is not a very good position. ये आपके एक ना एक कारक तत्व को लेगी। आप हो सकता है कि आपके फादर को कोई ना कोई खराब हैबिट हो, हो सकता है आपके फादर को जुआ की हैबिट हो, हो सकता है आपके फादर का कुछ ना कुछ अर्ली आपसे दूर चले जाना हो किसी वजह से, कुछ ना कुछ ये आपको फादर से रिलेटेड प्रॉब्लम देगा ही देगा। सन अगर आपका एक्वेरियस के अंदर बैठा हुआ है तो I am not talking about sun in the eleventh house. जैसा कि मैंने आपको कहा कि आज हम यहाँ पर साइंस को ज्यादा डिस्कस कर रहे हैं, हाउस को नहीं डिस्कस कर रहे। ग्यारहवें भाव के अंदर सन ब्यूटीफुल तरीके से रिप्रेजेंट करता है, very beautiful. Three six and eleven के अंदर काम, क्रोध, लोभ, इसके अंदर सूर्य बहुत अच्छे से रिप्रेजेंट करता है, क्योंकि सूर्य आपके पेंडिंग कर्मा को बताता है। अगर सूर्य तीसरे भाव के अंदर जाकर बैठ गया तो आप देखिए कि आपका इस, इस, इस जन्म के अंदर आपको कर्म करना पड़ेगा, क्रोध को कंट्रोल करना पड़ेगा छठे भाव के अंदर। ग्यारहवें भाव के अंदर आपकी डिजायर्स को फुलफिल करने के लिए सूर्य आया हुआ है, तो ग्यारहवें भाव के अंदर अच्छा है, बट एक्वेरियस के अंदर फादर को प्रॉब्लम देता है, ठीक है। एक्वेरियस के अंदर ये सूर्य फादर को प्रॉब्लम देता है और कुछ ना कुछ हेल्थ प्रॉब्लम्स दे सकता है। और अगर यहाँ पर राहु खराब हो गया तो ये फादर को आ, कोई ना कोई डायबिटीज जैसे कि सांस चढ़ना आ, या फिर ऐसी कोई बड़ी प्रॉब्लम्स भी यहाँ पर दे सकता है, ठीक है। तो सन सन अगर आपका एक्वेरियस में तो आपका कर्म ही यह है कि आपको मल्टीपल लोगों के लिए काम करना है। आपका ऋण यह है कि आप ऋणानुबंधन ही आपका यह है कि आप मल्टीपल लोगों के लिए काम करो। ऐसा जो इंसान होगा ये अपनी डेवलपमेंट के लिए बार बार जॉब स्विच करना, एक कर्म के अंदर स्टेबल नहीं रह पाना, फॉरेन कंट्री के अंदर जाकर कर्म करना, ये सारी सिचुएशन आपको देखने मिलेगी। ये सारी सिचुएशन आपको देखने मिलेगी। ऐसे इंसान को इंटरनेट के अंदर काम करना चाहिए। अगर यहाँ पर राहु अच्छा है तो इंटरनेट के थ्रू अपने सूर्य का वर्चस्व बनना, गेमिंग बहुत अच्छा कर सकते हैं, टेक्नोलॉजी के अंदर बहुत अच्छे हो सकते हैं, सॉफ्टवेयर के अंदर बहुत अच्छे हो सकते हैं। ये सारी चीज़ों के अंदर आपको बहुत अच्छा देखने मिलेगा। जैसे कि आपने देखा होगा, जो एक बहुत फेमस कोई तो गेमर फ्लीट करके एक बहुत फेमस कोई तो है, जिनकी मेरा मेरे एक सब्सक्राइबर हैं जो उनके मित्र है, तो जब हम डिस्कस कर रहे थे तो उन्होंने बताया था कि गेमर फ्लीट की कुंडली बताई थी उन्होंने। तो just it was just like उसने बोला, अभी I don't know, मेरा फोन पे ही बात हो रहा था, I don't know if he is its friend और not, but उसने कुंडली बताई मेरे को एंड मैंने फिर बाद में करने की कोशिश भी की अकॉर्डिंग टू दशा एंड अंतरदशा, इस channel was growing, I think it was his kundli. अब देखिए सूर्य कहां पर बैठा हुआ है, सूर्य बैठा हुआ है एक्वेरियस के अंदर जाकर उनके नवम भाव के अंदर। फादर को बड़ा प्रॉब्लम दिया हुआ होगा, दिया होगा उनके मल्टीपल प्रॉब्लम दिया होगा गेमर फ्लीट के फादर को, बढ़ने ही नहीं दिया होगा आगे। बट फिर ये एक बंदा आया, इसने इंटरनेट का यूज किया और फिर इसने गेम चेंज कर दी, ठीक है। सो, बहुत इंपॉर्टेंट है इस चीज़ को समझना, फादर की रिस्पेक्ट करना, फादर के साथ रहना, राहु कुंडली में बलि होना बहुत ज़्यादा जरूरी है। आप समझ रहे हैं हम एक्वेरियस की बात कर रहे हैं, जैसा कि मैं आपको कह रहा हूं, हम यहाँ पर साइंस आज डिस्कस करने वाले हैं, हम यहाँ पर भावों पर कम थोड़ा सा ये दे रहे हैं। अब आप समझिए आपको करना क्या है। आपको करना यह है कि जो भी सोसाइटी के अंदर जो भी ऐसे लोग हैं जिनको कनेक्टिविटी नहीं मिल पा रही है कहीं कहीं पर भी, आप उस चीज़ का काम करिए। आप ट्रांसपोर्टेशन के अंदर बहुत अच्छा काम कर सकते हैं, आप लग्जरियस ट्रांसपोर्टेशन के अंदर बहुत अच्छा काम कर सकते हैं। अब आप समझिए कि अगर यहाँ पर अगर शनि बैठा होता, यहाँ पर अगर शनिदेव बैठे होते हैं एक्वेरियस के अंदर, तो मैं आपको बोलता कि आप एक ऐसा काम करो, आप एक नॉर्मल बेसिक बस चलाओ जो कि दिल्ली से लेकर हरिद्वार चलती है, जिसके अंदर एसी नहीं है, और आप उस बस से लेकर ट्रांसपोर्टेशन का काम करो, आपका काम बहुत अच्छे तरीके से बढ़ेगा। बट यहाँ पर अगर सूर्य बैठे हैं आपके एक्वेरियस के अंदर, आप यही ट्रैवल का काम करो, बट आप एक वॉल्वो निकालो, आप एक एसी वाली बस निकालो, आप सूर्य के एक्सपीरियंसेस देने की कोशिश करो लोगों को through internet and through the transportation thing, आपके लिए ब्यूटीफुल तरीके से काम करेगा ये। अगर यहाँ पर प्रेजेंटेबल होना बहुत ज्यादा जरूरी है। सूर्य अगर आपका एक्वेरियस के अंदर है, अगर आप फटी टी शर्ट पहनकर ऑफिस के अंदर जाओगे कोई रिस्पेक्ट नहीं करेगा, आपको बार बार बताना पड़ेगा that you should be respected. You know public दिल की बहुत ज्यादा साफ होती है आप देखेंगे, बट यहाँ पर राहु अगर खराब हो गया तो यही लोग होते हैं जो बड़े लेवल पर स्कैम करते हैं, जो गवर्नमेंट को डुबाते हैं। जो भी लोग गवर्नमेंट को डुबाते हैं, जो कि हैकर्स होते हैं, जो भी बहुत बड़े गवर्नमेंट की कोई चोरी कर लेते हैं, जैसे कि जो इन्फ्लेशन जो लेकर आ जाते हैं, जो टैक्स बिल्कुल भी पे नहीं करते, सूर्य आपको एक्वेरियस के अंदर देखने मिलेगा, जो गवर्नमेंट को नुकसान पहुंचा रहे हैं और अपना फायदा कर रहे हैं। तो गवर्नमेंट के अंदर टैक्स भरना भी आपके लिए बहुत ज्यादा जरूरी है। ऐसा कुछ काम करिए जहां पर आप लोगों को कनेक्ट कर रहे हैं या फिर मल्टीपल लोगों की आप एक माध्यम के थ्रू सहायता कर पा रहे हैं। अगर यहाँ पर फॉर एग्जाम्पल चंद्रमा आकर बैठ जाता है तो आप समझिए कि चंद्रमा से भी कारण यहाँ पर ऋण आपका, अगर सूर्य चंद्रमा साथ में अमावस्या योग बन गया एक्वेरियस में, कुछ नहीं, सिंपल रेमेडी करिए, घर के नीचे जाकर तीन से चार मटके रखिए, उनको पानी से भर दीजिए, जो भी आएगा वो पानी पी रहा है तो आपका ऋणानुबंधन वहां पर कटते जा रहा है, राइट। यहाँ पर राहु आकर बैठा है, ऑनलाइन कुछ ना कुछ काम करिए, कोई ना कोई ऐसा सॉफ्टवेयर क्रिएट करिए जो जैसे कि वहां पर बुध का अगर इन्फ्लुएंस है राहु के साथ, तो ऐसा कुछ सॉफ्टवेयर क्रिएट करिए जिससे बच्चों का फायदा हो। जुपिटर का इन्फ्लुएंस, तो कोई भक्ति भाव का आप एप्लीकेशन बना सकते हैं। अगर यहाँ पर आपके केतु देव आकर बैठे हैं तो मेडिटेशन की कोई ऐप बना सकते हैं जहां पर ट्यून्स चल रही हैं। अगर आपका यहाँ पर शनि देव आकर बैठे हुए हैं तो आप समझिए कि आपका काम ही यहाँ पर क्या है कि बॉसेस से बहुत फाइट होगा और फिर आप किसी बॉस की जगह लेकर लोगों के लिए काम करेंगे, बट यहाँ पर ये this is a problematic combination, okay, Surya and Shani, but this also shows fame, okay. So आपको I hope basic समझ में आ गया हो।
और अगर यहाँ पर सूर्य शुक्र के साथ बैठा हुआ है, आप समझिए सूर्य शुक्र का कॉम्बिनेशन अपार धन देता है, बट ये मैरिज को खराब करता है। कुंडली के अंदर अगर सूर्य और शुक्र साथ में बैठे हों और अगर आपके लीब्रा के अंदर राहु या केतु आकर बैठ जाए, मैं स्नैपशॉट प्रेडिक्शन आपको बताता हूं, आंखें बंद करके बोल दीजिए कि अलग होने वाले हैं, या फिर कुछ ना कुछ सेपरेशन होगा, या फिर कुछ साल के लिए, कुछ समय के लिए। कुंडली बहुत ही पॉजिटिव है, जुपिटर अच्छा बैठा हुआ है, जुपिटर साथ में आकर बैठ गया तो बोलिए कुछ सालों के लिए आपको दूर जाना पड़ेगा, but there will be some और the other problem. बड़ा ही सिंपल मैं आपको ये दे रहा हूं। अगर आपके कुंडली के अंदर, अगर आपके कुंडली के अंदर सूर्य और शुक्र साथ में आकर बैठे हों और अगर ये शुक्र की राशि में आकर बैठ जाए स्पेशली, तो ये पहली बात तो ये itself shows separation. Apart from this, Libra के अंदर अगर राहु या केतु आकर बैठ जाए या शनि आकर बैठ जाए, ये सेपरेशन देगा ही देगा। एकदम सिंपल, ये बहुत बहुत एकदम सिंपल डिक्टम्स मैं आपको दे रहा हूं, और डिक्टम्स आप समझिए। सूर्य और शुक्र आपके सप्तम भाव के अंदर आकर बैठ गए, सूर्य बली हो गया, शुक्र यहां पर आप देखिए, शुक्र यहां पर बली हो गया, सूर्य यहां पर खराब हो गया, सेपरेशन दे देगा। अब यहां पर अगर शुक्र पॉजिटिव होता है, शुक्र अगर यहां पर पॉजिटिव होता है तो हो सकता है कि आप सेपरेट हो गए फिर भी आपके अच्छे रिलेशनशिप है अपने स्पाउस के साथ, बट अगर खराब कंडीशन के अंदर है तो फिर स्पाउस के साथ अच्छे रिलेशनशिप नहीं होंगे। बट यहां पर आप देखिए कि शुक्र जो है ना वो सूर्य की energy, Surya is the source of your light. Surya आपकी कुंडली में जहां पर भी बैठेंगे वो आपके लाइट का सोर्स होगा। इसीलिए यहां पर देखेंगे कि आपका किसी लड़की की वजह से फेमस होना या फिर आपका किसी लड़के के वजह से फेमस होना, इसीलिए आप देखेंगे कि ये बॉलीवुड का भी एक कॉम्बिनेशन बनता है जहां पर लोग एक दूसरे का सहारा लेते हैं। जैसे कि आपने देखा होगा, जैसे कि जितना मुझे लगता है, जैसे कि विकी कौशल की आप कुंडली में देखिए, सूर्य शुक्र का आपको कॉम्बिनेशन देखने मिलेगा, कंजंक्शन नहीं बोल रहा हूं, कॉम्बिनेशन भी देखने मिलेगा आपको यहां पर। क्यों? क्योंकि जैसे ही शुक्र, शुक्र की वजह से अपना नेम फेम बढ़ना, कैटरीना कैफ लाइफ के अंदर आई लोग क्या बोलते हैं कि यार कैटरीना कैफ के you know कि कितनी बड़े इंसान, ये सारी चीजें आपको देखने मिलेगी। किसी ऑपोजिट जेंडर की वजह से जीवन के अंदर पोजीशन प्राप्त होना, बट ये मैरिज के अंदर प्रॉब्लम आपको देगा ही देगा, ठीक है। सो I hope आपको ये बेसिक समझ में आ गया होगा। सूर्य एंड एक्वेरियस हम डिस्कस कर चुके हैं कि आपको मल्टीपल लोगों की यहाँ पर हेल्प करनी है, मल्टीप्लिसिटी के अंदर काम करने की कोशिश करिए। छोटा मोटा काम आपके लिए नहीं बना हुआ है, बड़ा काम आपके लिए बना हुआ है। Now सन इन पाइसेस, अब आप समझिए कि यहां पर ना सूर्य का मरण कारक का स्थान बनता है। ये अगेन ये फादर को कोई ना कोई प्रॉब्लम देता है। या तो आपके फादर फॉरेन कंट्री के अंदर जाकर आपके फादर ने बहुत अच्छा पैसा कमाया हो, या तो आपकी लीनिएज का कोई ना कोई रूट बाहर का हो। जैसे कि अगर आपका सूर्य अगर पाइसेस के अंदर बैठा है, हो सकता है आपकी दादी, चाची, नानी कोई ना कोई हो जो फॉरेन कंट्री के अंदर सिचुएटेड हो, आपके भाई कोई तो हो फॉरेन कंट्री के अंदर हो, आपका फॉरेन कंट्री आना जाना हो, या फिर आपके जिसे आप देखते हैं कि मदर किसी की इंडियन और फादर किसी के फॉरेन कंट्री के हो, ये वाली सारी सिचुएशन आपको देखने मिलेगी। ऐसा जो इंसान होगा इसलिए ना भ्रमित रहता है। ये एक ऐसा योग है जो सूर्य आपका अगर अष्टम के अंदर या बारहवें के अंदर हो, ये स्कॉर्पियो के अंदर और बारहवें के अंदर, स्पेशली अगर Houses के अंदर, ये एक नशे का भी कॉम्बिनेशन बनाता है। These people will love getting high. इन लोगों को आप समझिए कि सूर्य जब अष्टम के अंदर होता है ना, ये ढलती शाम होती है। सूर्य अगर आपके लिब्रा के अंदर बैठा है या फिर सूर्य अष्टम के अंदर अगर बैठा हुआ है राहु के प्रभाव में, तो आपको अपने घर के आसपास जो ठेका बोलते हैं जिसको, जहां पर दारू बिकती है, वो देखने मिलेगा। राहु का इन्फ्लुएंस अगर इस सूर्य शुक्र पर है तो आपके घर के आसपास प्रोस्टिट्यूशन सेंटर्स आपको देखने मिलेंगे। You will see all these things, आपको ये सारी चीजें देखने मिलेंगी। अब इसको एक बेसिक तरीके से समझने की कोशिश करिए कि अगर आपका सूर्य पाइसिस के अंदर है ना तो या तो आपका कोई ना कोई कनेक्शन फॉरेन लैंड से होगा, या फिर आप कोई ना कोई संत की आप उपाधि लेकर आए हैं, जहाँ पर आपको कोई ना कोई बहुत ही भयंकर एकदम ज्ञान अर्जित हो चुका है पाइसिस के अंदर से, तब सूर्य वहाँ पर जाकर बैठा है। फादर को कोई ना कोई प्रॉब्लम देगा, फादर या तो पैसा नहीं कमा पाएँगे या तो जीवन के अंदर ही आइसोलेशन बताएगा। सूर्य पाइसिस के अंदर है, लोगों के साथ जितना इंटरेक्ट करने की कोशिश करो उतना आपको फिर घर पर जाकर लगेगा कि यार मुझे किसी से इंटरेक्ट नहीं करना। आपको जो अपना पीस ऑफ माइंड है वो सोलह के अंदर ही मिलता है कि अकेले मिलता है आपको वो पीस ऑफ माइंड। आप समझिए यहाँ पर अगर जुपिटर यहाँ पर अगर पॉजिटिव हो जाए ना तो ये एक बहुत अच्छा कॉम्बिनेशन बनता है मुक्ति का। ऐसे जो लोग होते हैं वो शिवजी की तरफ इनका अट्रैक्शन बहुत अच्छा होता है। सूर्य अगर पाइसिस के अंदर का शिवजी को बहुत मानना, शिवजी की तरफ एक अलग ही प्यार होना, शिवजी को, शिवजी की तरफ एक अलग ही अट्रैक्शन होना आपको देखने मिल सकता है। पाइसिस के अंदर जब भी सूर्य होगा आप देखेंगे कि ये कहीं ना कहीं कुछ ना कुछ आपके दादाजी के लाइफ में या फिर आपके फादर के लाइफ में, दोनों के लाइफ में कोई ना कोई प्रॉब्लम यहाँ पर क्रिएट करेगा, हेल्थ प्रॉब्लम क्रिएट करेगा। और वही प्रॉब्लम आप देखेंगे आगे आती जा रही है। जैसे कि फॉर एग्जांपल घुटने की प्रॉब्लम थी दादाजी को, फादर को भी आई, आपको भी आई, इस तरीके से। ये फादर को, फादर के लिए अच्छा कॉम्बिनेशन नहीं है अनलेस एंड अनटिल फादर अगर आपसे दूर रह रहे हैं, फॉरेन कंट्री के अंदर अगर आप रह रहे हैं तो ये अलग बात है, otherwise this gives problem to father unless and until Jupiter यहाँ पर आकर बैठ जाए, ठीक है। आप देखेंगे कि आपके फादर इन्वेस्टमेंट बैंकिंग के अंदर हो सकते हैं, फाइनेंस के पोजीशंस के अंदर हो सकते हैं, आपके फादर टीचिंग रिलेटेड बिजनेसेस के अंदर हो सकते हैं, या फिर आपके फादर को पैसे से बिल्कुल मोह ही ना हो, आपके फादर इजीली बहुत सब लोगों को पैसा दे देते हैं और फिर लोग फायदा उठा जाते हैं, कर्जा वापस नहीं आना, ये सारी चीज़ों की कॉम्बिनेशन बनाता है, ठीक है। तो I hope आपको सूर्य बारह भाव में किस तरीके से काम करता है आपको समझ आया होगा, ठीक है। I hope you understood the whole whole point of how this works. Radhe Radhe, Hare Krishna. अब कॉम्बिनेशन के बारे में अगर बात करें तो देखिए सूर्य और जुपिटर जो है वो बहुत बढ़िया कॉम्बिनेशन है, कहीं पर भी बने चार्ट के अंदर सूर्य और जुपिटर एक ऐसा कॉम्बिनेशन है जो इंसान को परमानेंट फेम देता है, जो आप देखिए ज्योतिष के लिए बड़ा इंपॉर्टेंट है। जिसकी कुंडली के अंदर सूर्य जुपिटर को देख रहा है या फिर सूर्य जुपिटर साथ में आकर बैठ गए, वो बहुत अच्छे ज्योतिषी बनते हैं, बहुत अच्छे ज्योतिषी बनते हैं, वो बहुत ही ब्यूटीफुल ज्योतिषी वो लोग बन सकते हैं। आप देखिए कि सूर्य की साधना बहुत ज्यादा जरूरी होती है अगर आपको एक अच्छा ज्योतिष या फिर एक अच्छा प्रेडिक्टर बनना है तो, क्योंकि जब आप समझिए आप कब इंसान को प्रेडिक्शन दे पाएँगे और कब वो प्रेडिक्शन सही पड़ेगा। ज्योतिष एक खेल की तरह नहीं है, ज्योतिष के लिए आपको मेडिटेशन करना पड़ता है, आपको एक सैनिटी के अंदर रहना पड़ेगा, तब जाकर आप किसी को प्रेडिक्शन दे पाओगे, क्योंकि एक ही कारक तत्व मल्टीपल चीजें बता रहे हैं। सूर्य क्या है? सूर्य आपका लिक्विड भी है, वाटर भी है, मिल्क भी है, आपके शरीर के अंदर का कफ भी है, आपकी मदर को भी रिप्रेजेंट करता है, आपके वाटर ट्रेवल्स को भी रिप्रेजेंट करता है, आपके कितना सुकून आप पा सकते हैं उसको रिप्रेजेंट करता है, आपके आपको क्या खाने के अंदर पसंद है उसको रिप्रेजेंट करता है, मल्टीपल चीजों को रिप्रेजेंट करता है। अब मुझे उसके अंदर से कौन सा कारक तत्व चूज करके आपको प्रेडिक्शन देना है, ये मेरा सूर्य कितना अच्छा है उस पर डिपेंड करता है, या किसी का सूर्य कितना अच्छा है उस पर डिपेंड करता है। कि आप प्रेडिक्शन दे रहे हो बात अलग है, बट उसका सोल्यूशन किस तरीके से आ पा रहा है उस चीज को भी रिप्रेजेंट करता है। मल्टीपल चीजें हैं यहाँ पर, ठीक है। तो सूर्य कुंडली में अच्छा होना जरूरी है। सूर्य अगर अच्छा होगा तो आपके मुँह से फटाफट प्रेडिक्शंस निकलेंगे जो कि अपने आप में सही होंगे, बिकॉज आपका सोल ऑलरेडी क्लेंस्ड है, ठीक है। आप समझिए ना कि सूर्य जब लिब्रा के अंदर क्यों क्लेंस्ड नहीं है, शुक्र की चीजें यहाँ पर मिक्स हो चुकी है, उसके मन के अंदर वो फेमस तो हो रहा है बट उसके मन के अंदर बार बार भय लगा हुआ है कि मैं फेमस होऊँगा या नहीं होऊँगा, या फिर ये एक कोई तो लड़की है जिससे मुझे बहुत ज्यादा प्यार था, अभी वो मेरा रिलेशनशिप तोड़ के चले गया, मुझे इसको दिखाना है, एग्रेशन है फेम के अंदर, वो प्योरिटी आप देखेंगे यहाँ पर नहीं है।
You will always have to prove yourself again and again here but सूर्य जब अच्छा होता है प्रूव करने की जरूरत नहीं पड़ती, राइट। तो सूर्य जब जुपिटर के कॉम्बिनेशन के अंदर होता है, आप देखेंगे कि ऐसे लोग होते हैं, क्रिएटिव होते हैं, अपने आप में ब्यूटीफुल काम करते हैं, नेम फेम मनी सबका एक कॉम्बिनेशन बनता है। जो आपने रिसेंट जो देखा होगा कि बिग डॉग्स करके जो सॉन्ग आया, मैंने इसके बारे में इंस्टाग्राम पे पोस्ट भी डाला था, ऑफकोर्स मेरे पर्सनल इंस्टाग्राम पे डाला था कि the the guy big dog जिसने गाया है सूरज, जिसका नाम सूरज है। तो जब मैंने उसका नाम सुना सूरज में, I have to check कि कुंडली के अंदर ऐसा क्या कॉम्बिनेशन है कि इतना वर्ल्ड वाइड फेम मिल रहा है उसको। आप देखिए एम ए बंटा ये सब लोग लड़ते रह गए, I respect everyone, but के हम इंडिया के डी एच एच को, हिप हॉप को रिप्रेजेंट करते हैं। बट आप देखिए ना कि at the end of the day वो हनुमान काइंड उन्होंने नाम रखा हुआ है। कुंडली के अंदर क्या कॉम्बिनेशन बन रहा है, कुंडली के अंदर सूर्य और जुपिटर वर्गो के अंदर साथ में जाकर बैठे हुए हैं। सूर्य और जुपिटर वर्गो के अंदर साथ में जाकर उनके कुंडली के अंदर बैठे, नाम भी सूरज है, वर्ल्ड वाइड फेम दिया। सूर्य ही होता है जो वर्ल्ड वाइड फेम देता है। एंड ऑफ कोर्स उनके कर्म स्थान के अंदर जो कि उनका कैप्रिकॉन बनता है, वहां पर राहुदेव जाकर बैठे हुए हैं, सॉरी वहां पर शनिदेव जाकर बैठे हुए हैं जो परमानेंट चीज को बताते हैं, और राहुदेव उसी के पास में, I think Sagittarius के अंदर, I don't remember the placement of Rahu, but Rahu also has a special position, या तो कैप्रिकॉन के अंदर साथ में या समथिंग। तो आप समझिए कि सूर्य ने वो फेम दिया, सूर्य ने जीव को ऊपर लाकर रख दिया। इंडिया के अंदर जो ऐसा काम करके दिखाया, सूर्य और जुपिटर की युति थी, इसीलिए कि कोई आज आजकल कोई भी है जो अमेरिकन हिप हॉप के अंदर नहीं है, बट दुनिया को वर्ल्ड चार्ट के ऊपर Surya, it represents ultimate fame which is going to go on and on. अब आप समझिए कि ये कुंडली देखकर आपको खुद प्रेडिक्शन आ जानी चाहिए कि this is not his first song which is going to be hit, it is not the first song it is going to be hit. ये बहुत ज्यादा हिट होगा और भी आगे जाकर, क्योंकि सूर्य जो है वो परमानेंट फेम को रिप्रेजेंट करता है, तो इंडिया के अंदर ये नाम बढ़ाएगा ही बढ़ाएगा। ये और फ्लो के अंदर आप देखिए कुछ ना कुछ स्पेशल क्वालिटी देगा इंसान को। जब ये बोलेगा ना ऐसा लगेगा कि प्यार से बोल रहा है, रैपिंग भी करेगा, एग्रेशन भी देखने मिलेगा, क्योंकि मंगल केतु की भी युति है। आप देखिए केतु जहां पर जाकर बैठ गया, जिस प्लेनेट के साथ जाकर बैठ गया, उधर से आपका पास्ट लाइफ का कनेक्शन। मंगल केतु जाकर बैठा, नाम क्या है, हनुमान काइंड, हनुमान जी के नाम पर क्या है, हनुमान काइंड नाम रखा हुआ है, राइट। सो मल्टीपल प्रेडिक्शन इसके बारे में आ सकती है, बट आपको मोटा मोटा ये समझना चाहिए कि सूर्य जहां पर भी बैठेंगे वहां से आपको हील करना है लोगों को, वहां से आपको भी हील होना है। वो एक वो घर को जलाएगा, उधर आपकी रिस्पॉन्सिबिलिटी है। और सूर्य जितना अच्छा होगा उतना आपका नेम फेम बाय प्रोडक्ट होगा इस चीज का, नेम फेम उस चीज का बाय प्रोडक्ट होगा, right. You don't need to do that, वो बाय प्रोडक्ट होगा उस चीज का। इसीलिए तो आप देखिए कि सूर्य को राहु बहुत खराब कॉम्बिनेशन मानते हैं, बट ये लाइफ गेम चेंजर्स होते हैं, ये लोग गेम चेंज कर देते हैं आकर। ये देखिए सूर्य राहु के साथ होगा ना तो किसी और का फेम जाएगा तभी इनको फेम मिलेगा, क्योंकि राहु अपने तरीके से काम करता है। बट ये क्या होता है, सूर्य राहु कई बार ये भी बताता है कि आपके पास जो नहीं है वो प्रोजेक्ट करना। अगर राहु बली हो जाए तो, राहु अगर बली हो जाए तो जिसके पास जो चीज नहीं है वो प्रोजेक्ट करने की कोशिश कर रहा है। सूर्य राहु के केस के अंदर ये भी आप देखेंगे, सूर्य केतु के केस के अंदर आप देखेंगे कि आंखें छोटी छोटी होना, मतलब अगर टैलेंट है भी तो भी दिखा नहीं पा रहा है वो बंदा, अपने आप के अंदर एक्सप्रेसिव नहीं है, बोल रहा है कि मुझे तो अपॉर्चुनिटी नहीं मिली, राइट। सूर्य शनि के अंदर केस के अंदर देखेंगे ये फेम का कॉम्बिनेशन, क्योंकि आप देखिए आप कर्म कैसे कर रहे हैं, आप शनि जैसे कर्म कर रहे हैं, दोनों में से एक प्लैनेट एक दूसरे को हेवीली डोमिनेट करना चाहिए तब जाकर होगा। सूर्य और शनि, बिल गेट्स की कुंडली के अंदर आप देखेंगे शनि उच्च के बैठे हुए हैं और सूर्य जो है वो नीच के बैठे हुए हैं, तो उनका कर्म क्या है, उनका कर्म जो है वो सूर्य की तरह कर रहे हैं। माइक्रोसॉफ्ट, माइक्रोसॉफ्ट देखिए हर एक सिस्टम के अंदर वो आपको देखने मिलेगा माइक्रोसॉफ्ट, क्यों?
आप समझिए ना कि क्या किया उन्होंने, बहुत हार्ड वर्क किया, एट द सेम टाइम अपने आप को एक अलग ही सूर्य किया, अपना कर्म कैसा किया, सूर्य जैसा कर्म करना। सूर्य और शनि जब भी एक दूसरे से पंचम या नवम चले जाते हैं तभी भी ये लोग अपने आप में स्पेशल कैरेक्टर्स होते हैं। These people are special characters, right. ये ऐसा कुछ काम करेंगे जो अपने आप में फेमस होगा, क्योंकि इनका कर्म जाकर फेम से जुड़ चुका है, ठीक है। तो I hope आपको ये बेसिक समझ में आया होगा कि किस तरीके से काम करता है। कारक तत्वों को मिक्स करने की कोशिश करिए, ब्यूटीफुल रिजल्ट्स आप पाएंगे। सूर्य बुध के केस में आप समझिए एक बच्चा है जो कि बहुत ज्यादा क्रिएटिव है और जो कि बूढ़ा नहीं हो रहा, ये सबसे बेस्ट कॉम्बिनेशन है, one of the best combination. ये लोग नए नए टेक्निक्स फाइंड करते हैं, क्रिएटिव होते हैं, अच्छा रिजल्ट पाते हैं, right. So this is how it works. तो I hope आपको ये सेशन पसंद आया हो, I hope आपको ये सेशन समझ में आया हो। This session will be saved by tomorrow. कल इस सेशन को मैं सेव कर दूंगा on the main channel of Astro IND. और अगर आपको ये सेशन फिर से व्यू करना है आप देख सकते हैं, बट रेगुलर जो हम सेशन सेव करते हैं वो Astro IND live and shorts पर हम सेव करते हैं। So make sure to subscribe that channel as well, क्योंकि रेगुलरली लाइव सेशन उधर ही जो रेगुलर क्लासेस होती है। मैं सभी से कहना चाहूँगा कि प्लीज़ रेमेडीज आकर ज्वाइन करिए रेगुलरली, ताकि because free of cost remedy है, ये आपके पास्ट लाइफ के कर्मों को खत्म करने में आपकी मदद करेगी, हैबिट से बाहर आने में मदद करेगी। बहुत ज़्यादा गुस्सा आ रहा है, मंगल खराब है, हैबिट ब्रेक होगी, गुस्सा आना कम होगा, शांतता जीवन के अंदर आएगी। बहुत ज़्यादा आपको, बहुत ज़्यादा, अ, अगर आपको एग्रेशन की प्रॉब्लम है या फिर किसी को कुछ बोल देने की प्रॉब्लम है, बहुत ज़्यादा वर्कोहॉलिज्म की प्रॉब्लम है, अल्कोहल की प्रॉब्लम है, सभी चीज़ें धीरे धीरे करके पास्ट लाइफ से कट डाउन होती जाती हैं because of Vishnu Sahasranama and all of these remedies. So please join the live session, you will see magical change in your life. Radhe Radhe, Hare Hare Krishna and Jai Jinendra. Thank you, thank.